Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Astral Pet chapter 431 minus 440। गर्जन। गाड़ी अचानक हिल गई और दरार के बाहर एक तेज पंजा दिखाई दिया जो लगातार छत को तोड़ रहा था और पंजे बेहद तेज और लंबे थे। वह एक और जानवर था, आठवीं श्रेणी की कटर छिपकली। कटर छिपकली पत्थर परिवार का एक जानवर था जो भूमिगत रहता था। अपने नुकीले पंजों से कटर छिपकली हीरे को भी आसानी से कुचल सकती है। एक विशेष मिश्र धातु से निर्मित होने के बाद भी केबिन टूटने वाला था, जिसने वास्तव में जी झांतान को चौंका दिया। उन्होंने एलिमेंट परिवार के अपने एक पालतू जानवर को अपनी पोती के साथ रहने का आदेश दिया। टीम लीडर ने उससे वादा किया था कि वह जी क्यू की रक्षा करेगा, लेकिन वह अभी भी चिंतित था। इसके बाद जी झांतान ने तीन और युद्ध पालतू जानवरों को बुलाया। उसने पालतू जानवर, जो ड्रैगन परिवार की एक उपप्रजाति थी, थंडरहॉर्न ड्रैगन को बिजली के बोल्ट बुलाने का आदेश दिया। उसने पहले जानवरों को केबिन से बाहर धकेलने की योजना बनाई। बूम! हवा में बिजली का एक गोला अस्तित्व में आया और ड्रैगन ने बिजली के गोले से दरार के पास दिखाई देने वाले पंजों को तोड़ दिया। बिजली गिरने से जानवर ने अपने पंजे पीछे खींच लिए और धीमी लेकिन गुस्से वाली धौंकनी छोड़ी। फिर से जानवर ने केबिन को तोड़ दिया। दीवारें और छतें धंसने लगीं। जोरदार टक्कर के कारण केबिन के अंदर मौजूद लोगों को खड़े होने में दिक्कत हो रही थी, लेकिन परिचारक उनकी मदद कर रहे थे, इसलिए कोई घायल नहीं हुआ। आप यहाँ आओ। जी क्यू अपने दादाजी के आठवीं रैंक के युद्ध पालतू जानवर के ठीक बगल में खड़ी थी। इसी उधेड़बुन में उसने देखा कि वरुण कुछ दूरी पर अकेला खड़ा है। वह इस बात से नाराज थी कि वरुण कृतघ्न था, लेकिन इस महत्वपूर्ण क्षण में वह खुद को उसे खतरे में देखने की अनुमति नहीं दे सकती थी। कॉल से आश्चर्यचकित होकर वरुण ने पीछे मुड़कर उसकी ओर देखा। उसे यह अजीब लगा कि लड़की उस पर चिंतित और क्रोधित होगी, लेकिन वह इसका पता लगाने के मूड में नहीं था। जैसे ही उसने उन जानवरों को देखा जो अधिक से अधिक क्रूरता से हमला कर रहे थे, वरुण ने अपना मन बना लिया। टकराना। अचानक एक दीवार टूट गई। दीवार में छेद करने वाली चीजें कुछ डरावने काले तंबू थे। वरुण ने उद्घाटन देखा और फिर दरार के माध्यम से बाहर कूद गया। आप जी क्यू ने यह देखा। वह पीली पड़ गई। दूर से काले सूट वाले बूढ़े आदमी ने भी उसे देखा, लेकिन वह उपहास और प्रशंसा कर रहा था। हम वह युवक कितना मूर्ख था जो आंसुओं के कारण बाहर भाग गया। सबसे सुरक्षित जगह अंदर थी। युवक को यह सोचना चाहिए कि अगर वह अफरा-तफरी में बाहर भाग गया तो जानवर उस पर ध्यान नहीं देंगे। लेकिन आमतौर पर जो सबसे पहले घबराकर भागता था वही सबसे पहले मारा जाता था। वाह! वरुण आंसू बहाते हुए बाहर भागे और गाड़ी की छत पर उड़ गए। भूमिगत सुरंग इतनी विशाल थी कि एक ही समय में एक से अधिक ट्रेनों को यात्रा करने की अनुमति मिल सके। एक दर्जन मीटर से अधिक लंबे कई विशाल जानवर निकटवर्ती रेलमार्गों पर रेंग रहे थे। कुछ जानवर कनखजूरे जैसे थे और कुछ भृंग जैसे थे।
गाड़ी में लावा उगलने वाला लावा पायथन छत से नीचे लटक रहा था। लावा पायथन के प्रत्येक तराजू का आकार एक था। हथेली। आठवीं रैंक की कटर छिपकली भी छत पर थी और जी झांतांग के सामने खड़ी होकर दरार के माध्यम से हमला कर रही थी। गर्जन। वरुण को चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी। वह चारों ओर घुमा। यह आठवीं श्रेणी का सिकल बीटल था जो बिल्कुल एक विशाल कछुए जैसा दिखता था। लेकिन इसके खोल से बाहर निकलने वाले नरम तंबू में तेज धारें थीं, जानवर उन्हें बहुत नुकसान पहुँचा सकता है। नरक में सड़ांध। उसकी आँखों में शीतलता की चमक उभर आई। जैसे ही सिकल बीटल उसके पास आई, उसने सीधे उस पर मुक्का मार दिया। उन्होंने ओझा की मुट्ठी का उपयोग नहीं किया क्योंकि उन्हें चिंता थी कि इस कदम से सुरंग ढह जाएगी, जो बाद में ट्रेन को दफन कर सकती है। ओझा की मुट्ठी के बिना भी वह अपने नंगे हाथों से एक रैंक वाले जानवर को मार सकता था क्योंकि उसने सोलर बुलवार्क का पहला स्तर प्राप्त कर लिया था। कई टेंटेकल जो बैरल जितने मोटे थे, ऊपर आ गए, लेकिन वरुण के मुक्के से वे सभी टुकड़े टुकड़े हो गए। उन जालों ने उसे नहीं रोका, उसने सिकल बीटल के सिर पर जोरदार मुक्का मारा। पफ! सिकल बीटल अचानक रुक गई। अपनी रक्तलाल आँखों में सिकल बीटल अपना अविश्वास दिखा रही थी। अगले ही सेकंड सिकल बीटल विस्फोट हो गया। टक्कर इतनी जोरदार थी कि ऐसा लगा मानो जानवर के अंदर कई टन विस्फोटक छिपे हों। वरुण ने सिकल बीटल को मुक्का मारकर टुकड़े टुकड़े कर दिया। उसके आंतरिक अंगों को दीवारों पर फेंक दिया गया और खून बहने लगा। उसने सिकल बीटल को एक ही मुक्के से मार डाला। वरुण ने पलटकर गुस्से से उन दूसरे जानवरों को घूरकर देखा जो गड़बड़ी पैदा कर रहे थे। वह तेज़ी से उनकी ओर बढ़ा। गर्जन। ठीक उसी समय जिस केबिन पर वह खड़ा था वह दो हिस्सों में टूट गया। जी झांतांग धराशायी हो गए। वह अपने प्रमुख पालतू जानवर थंडरहॉर्न ड्रैगन पर बैठा था। थंडरहॉर्न ड्रैगन इलेक्ट्रिक आर्क से ढका हुआ था जिसने कवच की एक परत बनाई थी। कवच को जी झांतांग तक भी बढ़ाया गया था। वह और उसका पालतू जानवर एक थे। क्या? जी झांतांग यह देखकर दंग रह गए कि वरुण अभी भी यहाँ था और जीवित था। लेकिन यह सोचने का समय नहीं था। वापस जाओ। मैं उन्हें रोक दूँगा, वह तुरंत वरुण से चिल्लाया। ऐसा कहने के साथ वह पीछे मुड़ा और पत्थर परिवार के एक अन्य लड़ाकू पालतू जानवर को आदेश देना शुरू कर दिया। टकराना। सुरंग की दीवार पर एक छेद दिखाई दिया। पत्थर परिवार के पालतू जानवर ने एक और मार्ग बनाया था। मैं उनका ध्यान भटका दूँगा, जी झांतांग चिल्लाया। उसके पैरों के नीचे थंडरहॉर्न ड्रैगन ने अचानक बिजली के कई बोल्ट उत्पन्न किए जो जानवरों पर गिरे। जानवरों को सफलतापूर्वक उकसाने के बाद जी झांतांग ने थंडरहॉर्न ड्रैगन के सिर को थपथपाया। उसका पालतू जानवर जानवरों को लुभाने की कोशिश करते हुए गलियारे की ओर दौड़ा। उसके इरादे को देखते हुए वरुण ने तुरंत अपने पर्पल पायथन को बुलाया। वह जल्द से जल्द जानवरों को खत्म करना चाहता था। यदि वे सभी जी झांतांग का पीछा करते तो उसके युद्ध के पालतू जानवर शायद उसकी रक्षा करने में सक्षम नहीं होते। फुफकार। बैंगनी अजगर भंवर से बाहर आ गया। तीस मीटर से अधिक लंबा विशाल बैंगनी अजगर छत पर गिर गया और उसके वज़न के कारण छत थोड़ी सी धंस गई। केबिन में मौजूद लोग यह नहीं देख पा रहे थे कि बाहर क्या हो रहा है।
वे केवल कंपन और आने वाली ठंडक को ही महसूस कर सकते थे। यहाँ तक कि सामान्य लोग भी केबिन की दरार से रिश्ते खून की गंध को महसूस कर सकते थे। वे बता सकते थे कि छत पर कोई जानवर घूम रहा है। सूट वाला बूढ़ा आदमी डरा हुआ था। वह बता सकता था कि कोई बहुत बड़ा आया है। हमारी युवा महिला की रक्षा करें, उसने तुरंत अन्य दो उन्नत युद्ध पालतू योद्धाओं से कहा। हालाँकि घबराए हुए थे, फिर भी दोनों ने ऐसा करने का वादा किया। सूट वाला बूढ़ा आदमी रोते रोते बाहर निकल आया। इस बीच छत पर पर्पल पायथन ने लावा पायथन का पीछा करना शुरू कर दिया था। हालाँकि दोनों ही अजगर परिवार के थे, लेकिन लावा अजगर की वंशावली पर्पल अजगर से बेहतर थी। आखिरकार लावा पायथन आठवीं श्रेणी का जानवर था। लावा पाइथन इस बात से परेशान था कि वह उसी तरह की किसी चीज की उपस्थिति को महसूस कर सकता है और कुछ ऐसा जो थोड़ा डराने वाला लग रहा था। लावा पाइथन ने जी झांतांग के पीछे जाना छोड़ दिया। लावा पाइथन ने घूमकर अपने शरीर के ऊपरी आधे हिस्से को खड़ा किया और पर्पल पाइथन पर फुफकारने लगा। पर्पल पाइथन को कुछ भी महसूस नहीं हुआ। इसने पौराणिक रैंक की बहुत सारी बीट्स का सामना किया था, ऐसे जानवर का तो जिक्र ही नहीं किया जो केवल दो रैंक अधिक था। पर्पल पाइथन खतरे के इस स्तर को आसानी से नजरअंदाज कर सकता है। वाह! पर्पल पाइथन तेजी से लावा पाइथन की ओर बढ़ा। लावा पाइथन ने हमला किया और अत्यधिक विनाशकारी आग उगल दी। आठवीं श्रेणी के अन्य जानवर आमतौर पर इस आग से बचना चाहेंगे क्योंकि जलने पर ठीक होना मुश्किल होगा। हालाँकि पर्पल पाइथन ने खुद को सीधे आग के समुद्र में फेंक दिया। अगले ही पल बैंगनी अजगर आग से गुजर चुका था। सुरक्षित। फुफकार। बैंगनी अजगर की हरी आँखों में कुछ शीतलता झलक रही थी। बैंगनी अजगर ने अपना विशाल मुँह खोला और लावा अजगर के सिर को काट लिया। बैंगनी अजगर इधर उधर लड़खड़ाया, उसका मुँह भरा हुआ था, लेकिन फिर भी वह दहाड़ निकालने में कामयाब रहा। संघर्षरत लावा पाइथन रुक गया। फिर पर्पल पाइथन ने लावा पाइथन को थोड़ा थोड़ा करके निगल लिया। लावा पाइथन आठवीं रैंक पर था, लेकिन केवल एक दर्जन मीटर लंबा था, जो कि पर्पल पाइथन से बहुत छोटा था, जो अभी भी बड़ा हो रहा था। काले सूट में बूढ़ा आदमी अभी केबिन से बाहर आया ही था। जब उसने देखा कि कैसे बैंगनी अजगर ने लावा अजगर को निगल लिया तो वह चौंक गया। जैसे ही अन्य जानवरों को दुर्जेय बैंगनी अजगर का एहसास हुआ, वे रुक गए और उस बूढ़े व्यक्ति को भागने दिया जो उन्हें मार रहा था। सतर्क होकर जानवरों ने बैंगनी अजगर को घूर कर देखा। जानवर धीरे धीरे करीब आने लगे, लेकिन उन्होंने नहीं छोड़ा। वरुण ने जानवरों को ऐसा करते देखा। जी झांतांग मार्ग से लौट आए थे। उसे यह देखकर आश्चर्य हुआ कि कोई जानवर उसका पीछा नहीं कर रहा था, इसलिए उसे वापस लौटना पड़ा। जल्द ही उसकी नजर विशाल बैंगनी अजगर पर पड़ी जो छत पर मंडरा रहा था। वह एक सेकंड के लिए ही गया था और वहां एक और आ गया। क्या वह भी एक बैंगनी अजगर था? जी झांतांग को पालतू जानवरों के बारे में व्यापक ज्ञान था। उसने पहले बैंगनी अजगर देखे थे। वे पालतू जानवर थे जिनकी युद्ध शक्ति कमजोर थी और वे किसी भी मौलिक शक्ति पर कब्जा करने में असमर्थ थे। लेकिन बैंगनी अजगर सस्ते थे, इसलिए पालतू जानवर के लिए गरीब आदमी की पसंद यही थी। लेकिन यह बैंगनी अजगर असामान्य लग रहा था। आमतौर पर छठी रैंक के शिखर पर एक बैंगनी अजगर लगभग एक दर्जन मीटर लंबा होगा। यह तीस मीटर से अधिक लंबा था।
सामान्य बैंगनी अजगरों से दो गुना बड़ा। उसने बैंगनी अजगर के मुँह में एक लाल पूंछ देखी। आश्चर्यचकित होकर उसने चारों ओर देखा, केवल लावा पाइथन चला गया था। पूंछ। क्या पर्पल पाइथन ने उस लावा पाइथन को खा लिया? नरभक्षण। जी झांतांग इसे समझ नहीं सके। अचानक ज़मीन हिलने लगी। पत्थर की दीवारें टूट गईं। जैसे एक क्रूर चीख उनके कानों तक पहुँची, एक काला जानवर जो लगभग 20 मीटर लंबा था, रेंगकर बाहर आया। वह जानवर अजगर जैसा था, लेकिन उसकी पीठ पर तेज ब्लेड और कील लगी हुई थी। जी झांतांग और सूट वाला बूढ़ा आदमी दोनों डर के मारे हांफने लगे। वह नौवीं श्रेणी का जहर पंजा ड्रैगन था। ड्रैगन की एक उपप्रजाति। ड्रैगन की उपप्रजातियों में ड्रैगन की रक्तरेखाएँ थीं। हालाँकि इस तरह के जानवर ड्रैगन से कम शक्तिशाली थे, फिर भी वे समान रैंक के तत्व परिवार के जानवरों की तुलना में बहुत अधिक मज़बूत थे। धत तेरी की। सूट पहने बूढ़े आदमी ने लंबा चेहरा खींचा। पॉइजन क्लॉ ड्रैगन जहर का उपयोग कर सकता था और यह नौवें स्थान पर था। इतने शक्तिशाली जानवर द्वारा ट्रेन पर हमला किया जाना एक अतिरिक्त गंभीर दुर्घटना थी। ऐसा होने की संभावना कम थी। इस दुर्घटना में शामिल होना उसका कितना दुर्भाग्यशाली रहा होगा। जी झांतांग का चेहरा भी धुंधला हो गया था। यहाँ तक कि वह यह भी दावा नहीं कर सका कि वह इस पॉइजन क्लॉ ड्रैगन से आगे निकल सकता है। इस बात की तो बात ही छोड़ दें कि आठवीं रैंक के दो अन्य जानवर उस पर बुरी नज़र रख रहे थे। जब वे दोनों सोच रहे थे, तभी वरुण ने पर्पल पाइथॉन को आदेश देने से पहले पॉइजन क्लॉ ड्रैगन पर एक सामान्य नज़र डाली। इसे खत्म करें। इस एकल आदेश के साथ पर्पल पाइथन पलट गया। लावा पाइथन को खाने के बाद पर्पल पाइथन पहले से एक गुना बड़ा हो गया था। वज़न बढ़ने से पर्पल पाइथन की गति थोड़ी धीमी हो गई थी, लेकिन इसने उसे पॉइजन क्लॉ ड्रैगन की ओर तेज़ी से बढ़ने से नहीं रोका। न तो जी झांतांग और न ही सूट वाला बूढ़ा व्यक्ति इस बात पर विश्वास कर सका। छठी रैंक का एक पालतू जानवर नौवीं रैंक के जानवर को निशाना बना रहा था। गर्जन। Poison claw dragon purple python के इरादे को समझ सकता था। क्रोधित होकर जहर पंजा ड्रैगन हिंसक रूप से दहाड़ने लगा। दहाड़ किसी ड्रैगन की दहाड़ जैसी थी, लेकिन साथ ही उसमें एक अजीब सा एहसास भी था जो लोगों का खून जमा सकता था। वाह! दूरी में थंडरहॉर्न ड्रैगन, जो लगभग अपने घुटनों पर था, कांपना शुरू कर दिया था और बिजली के बोल्ट से बना कवच ढहना शुरू हो गया था। ड्रैगन की एक उपप्रजाति का सदस्य थंडरहॉर्न ड्रैगन ड्रैगन दहाड़ के प्रति काफ़ी संवेदनशील था और अन्य जानवरों की तुलना में ड्रैगन दहाड़ से और भी अधिक डर सकता था। जी झांतांग चौंक गए। उसने अपने युद्ध पालतू जानवर को सांत्वना देने की जल्दी की। उसी समय अंदर कसम खाते हुए सूट वाले बूढ़े व्यक्ति ने अपने लड़ाकू पालतू जानवरों को भी बुला लिया। चारों आठवीं रैंक पर थे, एक राक्षस परिवार से, एक ड्रैगन की उपप्रजाति से और दो तत्व परिवार से। सूट पहने बूढ़े व्यक्ति ने ड्रैगन से अपने ऊपर कवच की एक परत जोड़ ली और उसकी रक्षा के लिए उसके करीब रहा। एलिमेंट परिवार के अन्य दो लड़ाकू पालतू जानवरों को उस बिगड़ैल लड़की की रक्षा के लिए केबिन में वापस जाने के लिए कहा गया था। जहाँ तक राक्षस पालतू जानवर की बात है, वह उस धर पंजा ड्रैगन को रोकने के लिए जी झांतांग के साथ काम करने के लिए उसका उपयोग करना चाहता था।
जब तक वे पॉइजन क्लॉ ड्रैगन को रोक सकते थे, तब तक वे कम से कम तब तक जीवित रह सकते थे जब तक कि सुदृढ़ीकरण नहीं आ जाता। अचानक सूट पहने बूढ़े व्यक्ति की नज़र उस युवक पर पड़ी जो दूर उसकी ओर पीठ करके खड़ा था। उसने एक ठंडा उपहास किया। वाह! नेदरवर्ल्ड कॉर्पस स्नेक फुंफकारता हुआ दूर भाग गया, मानो जहर पंजा ड्रैगन की ओर बढ़ रहा हो। कुमा! वरुण ने पीछे मुड़कर नेदरवर्ल्ड कॉर्पस स्नेक को देखा जो उसकी ओर बढ़ रहा था। उनमें गहरी समझ थी। वह बता सकता था कि युद्ध का पालतू जानवर उसकी ओर आ रहा था। उसने नेदरवर्ल्ड कॉर्पस स्नेक के पीछे देखा और सूट पहने बूढ़े आदमी की आँखों में व्यंग्य देखा। वरुण के मन में उमड़ा हत्या का इरादा। वह दूर नहीं गया, लेकिन उसने अपना हाथ मुट्ठी में भींच लिया था। नेदरवर्ल्ड कॉर्पस स्नेक ने किनारे पर जाने की कोशिश भी नहीं की। यह ऐसा था जैसे कि नेदरवर्ल्ड कॉर्पस स्नेक उसे देखने में पूरी तरह से असमर्थ हो। लेकिन जैसे ही नेदरवर्ल्ड कॉर्पस स्नेक वरुण को कुचलने वाला था, किसी सहज ज्ञान ने उसे नीचे की ओर देखने के लिए कहा। इस नजर से नेदरवर्ल्ड कॉर्पस स्नेक डर के मारे रोने लगा और रुकने की कोशिश की। इसने एक जोड़ी आँखें देखी जो किसी राक्षस की होनी चाहिए। खतरा, खतरा, टकराना। वरुण ने मुट्ठी लहराई। एक तेज आवाज सुनाई दी। वहीं वरुण ने नेदरवर्ल्ड कॉर्पस स्नेक के पेट पर मुक्का मारा था। इस भयानक शोर के साथ नेदरवर्ल्ड कॉर्पस स्नेक एक दीवार से टकरा गया और फिर उसके आंतरिक अंग सूजने लगे। नेदरवर्ल्ड कॉर्पस स्नेक में विस्फोट हो गया। मांस और रक्त की वर्षा होने लगी। चूँकि वरुण ने एक सूक्ष्म शक्ति ढाल स्थापित की थी, इसलिए उस पर कोई खून नहीं गिरा। खून के उस भारी पर्दे के पार देखते हुए वरुण सूट पहने बूढ़े आदमी से नजरें मिलाने में कामयाब रहा। उसके चेहरे पर व्यंग्य जम गया। सूट पहने बूढ़ा आदमी स्तब्ध होकर खून की बारिश को देखता रहा। वरुण की आँखों की ठंडक ने उसे वापस होश में ला दिया। उसे इस बात पर यकीन नहीं हो रहा था। वह भयभीत महसूस कर रहा था, जैसा उसने पहले महसूस किया था। यह युवक एक राक्षस है। वाह! जबकि सूट वाला बूढ़ा आदमी वहाँ खड़ा था, भयभीत होकर वरुण वहाँ से भाग गया था। उसने छत पर इतनी जोर से लात मारी कि एक गड्ढा हो गया। छोड़े गए तीर की तरह वरुण सूट पहने बूढ़े आदमी के पास आया और उसके सिर पर मुक्का मारा। टकराना। सूट में बूढ़े व्यक्ति ने कई सूक्ष्म शक्ति ढालें बनाई, लेकिन वे सभी वरुण के मुक्के के नीचे कुचल गईं। सूट पहने बूढ़े व्यक्ति ने देखा कि कैसे उसके सिर और ऊपरी शरीर के टुकड़े टुकड़े होने से पहले सभी कवच टुकड़े टुकड़े हो गए। सूट पहने बूढ़े आदमी के साथ रह रहे अजगर के पास प्रतिक्रिया करने के लिए पर्याप्त समय भी नहीं था। अपने मालिक की दुखद मौत ने अजगर को बता दिया कि क्या हुआ था। अनुबंध द्वारा अभी भी कुछ अवशेष भावनात्मक संबंध बनाए रखा गया था। वृत्तिवश अजगर रोया और अपने मालिक का बदला लेने वाला था। लेकिन वरुण ने पलटकर अजगर की ओर देखा। सभी संवेदनाओं से रहित आँखों की उस जोड़ी ने ड्रैगन के खून को जमा दिया। क्रोधित चीख अजगर के गले में फंस गई थी और पालतू जानवर जरा भी हिलने में असमर्थ था। नवंबर। जल्द ही अनुबंध का आखिरी निशान भी गायब हो गया। ड्रैगन भ्रमित लग रहा था। मैं यहाँ क्यों था? मैं कहाँ हूँ? मैं कौन हूँ? यह कौन सा राक्षस है?
अजगर को रोकने के बाद वरुण ने आगे बढ़कर उसे नहीं मारा। युद्ध के पालतू जानवर ने कोई गलती नहीं की थी। ड्रैगन ने जो एकमात्र गलती की थी, वह गलत स्वामी का अनुसरण करना था जो न केवल बहुत मूर्ख था, बल्कि कमज़ोर भी था। नेदरवर्ल्ड कॉर्पस स्नेक और सूट पहने बूढ़े व्यक्ति की हत्या एक सेकंड के भीतर हो गई। दूर जी झांतांग ने शोर सुना था। वह ठीक समय पर यह देखने के लिए पीछे मुड़ा कि कैसे वरुण ने सूट पहने बूढ़े व्यक्ति को मार डाला। चकित होकर जी झांतांग ने अपनी आँखें चौड़ी की और अपना जबड़ा लटका दिया। सूट वाला बूढ़ा आदमी मर गया। एक मुक्के से युवक की हत्या। सूट वाला बूढ़ा आदमी आठवीं रैंक पर था। जी झांतांग एक भी शब्द बोलने में असमर्थ थे। वह जानता था कि वरुण एक युद्धप्रिय योद्धा था, लेकिन उसे उसमें सूक्ष्म शक्ति की मज़बूत उपस्थिति का एहसास नहीं हुआ था, जो बहुत छोटा था। उन्होंने वरुण को कभी भी कोई मज़बूत योद्धा नहीं माना। हालाँकि यह पता चला कि यह युवक हमेशा से अपनी शक्ति छिपा रहा था। उसने सूट पहने बूढ़े आदमी को एक मुक्के से मार डाला था। कारण जो भी हो, मुद्दा यह था कि वह युवक सनकी था। गर्जन। अचानक जी झांतांग ने गुर्राहट सुनी। वह पीछे मुड़ा, उसे याद आया कि पॉइजन क्लॉ ड्रैगन अभी भी वहीं था। ठंडा पसीना छूट गया। उसे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि उसका ध्यान भटक गया है। जैसे ही उसने दोबारा देखा, वह अवाक रह गया। जहर पंजा ड्रैगन बैंगनी अजगर द्वारा फंसाया जा रहा था। गला घोंट दिया गया, जहर पंजा ड्रैगन दर्द से चिल्ला रहा था। जी झांतांग इस पर अपना सिर नहीं झुका सके। पॉइजन क्लॉ ड्रैगन नौवीं रैंक का था और इसे पर्पल पाइथॉन से बेहतर होना चाहिए, चाहे वह रक्तरेखा या खेती रैंक के संबंध में हो। जहर पंजा ड्रैगन इतनी बुरी तरह क्यों रोएगा? जी झांतांग को आश्चर्य हुआ कि क्या उसकी आँखें उसे धोखा दे रही थीं। फिर पॉइजन क्लॉ ड्रैगन की हड्डियाँ चटकने लगीं। उसके नुकीले पंजे टूट गए और उसका मांस फट गया, जिससे हरा खून बहने लगा। Poison claw dragon purple python को फाड़ने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसके तराजू स्टील की तरह सख्त थे। पहला युद्ध के पालतू जानवर को चोट पहुँचाने में असमर्थ था। क्रैक क्रैक। दरार दरार दरार। शोर गूंजता रहा और सुरंग में घूमता रहा। वह क्रूर था। पर्पल पाइथन ने धीरे धीरे अपनी पकड़ मज़बूत की और धीरे धीरे पॉइजन क्लॉ ड्रैगन शोर भी नहीं मचा सका। अधिकाधिक हरा रक्त बहने लगा। जल्द ही पॉइजन क्लॉ ड्रैगन ने सांस लेना बंद कर दिया। बाद में बैंगनी अजगर ने अजगर के सिर को काटा और फिर थोड़ा थोड़ा करके उसे निगल लिया। एक पल में 20 मीटर से अधिक लंबे पॉइजन क्लॉ ड्रैगन ने अपना आधा शरीर खो दिया था। इतने कम समय में लावा पाइथॉन पच चुका था। पर्पल पाइथन की पाचन शक्ति किसी की कल्पना से भी अधिक मज़बूत थी। जो जानवर पर्पल पाइथॉन की श्रेणी में थे, वे तुरंत गायब हो जाएँगे यदि वे पर्पल पाइथन के पेट में हों। इसके तुरंत बाद पर्पल पाइथन ने पूरे पॉइजन क्लॉ ड्रैगन को खा लिया। विशाल बैंगनी अजगर अपनी जीभ बाहर निकाले हुए ज़मीन पर कुंडली मारे बैठा था। फिर पालतू जानवर की नज़र दूर आठवें दर्जे के जानवरों पर पड़ी। आठवीं श्रेणी के जानवर कांप उठे। वे रोते हुए पूंछ घुमाते हुए चले गए। उनमें से कुछ ने दीवारों में छेद कर दिया और कुछ गहराई में भूमिगत हो गए। एक पल में वे सभी गायब हो गए। वे सभी पत्थर परिवार के जानवर थे।
जानवरों के लिए भूमिगत सुरंग मछली के लिए पानी के समान थी। वरुण ने पर्पल पाइथन को जानवरों के पीछे जाने का आदेश नहीं दिया। वहां हमेशा अधिक होगा। जानवरों की सफाई करना ट्रेन के कार्यरत कर्मचारियों का काम होना चाहिए। यह उनकी जिम्मेदारी थी। वरुण ने पर्पल पाइथन को वापस लौटने के लिए कहा। पर्पल पाइथन जल्द ही वरुण के सामने आ गया। बैंगनी अजगर ने अपना सिर ऊपर उठाते हुए अपने शरीर को रेलवे से नीचे लटका दिया। वरुण ने तारीफ के तौर पर उसका सिर थपथपाया। जी झांतांग को कोई शब्द नहीं मिला। वह नहीं जानता था कि यह अविश्वसनीय बैंगनी अजगर वरुण का युद्ध पालतू जानवर था। यह एक युद्ध पालतू जानवर था जो नौवीं श्रेणी के पॉइजन क्लॉ ड्रैगन को गला दबाकर मार सकता था। कहने का तात्पर्य यह है कि इस युवक के पास ऐसी क्षमता थी जो उसके युद्ध के पालतू जानवरों से मेल खा सकती थी। जब जी झांतांग अभी भी वहीं खड़ा था, भ्रमित था, सुरंग के अंत से कोई आया। यह एक आदमी था जो उड़ रहा था। एक शीर्षकयुक्त युद्ध पालतू योद्धा। वाह! एक पल में नामित युद्ध पालतू योद्धा आ गया था। वह एक भारी भरकम आदमी था जो लगभग चालीस के आसपास का लग रहा था। क्या? उसने सबसे पहले जी झांटांग और वरुण पर एक नजर डाली, फिर अपनी नजर जी झांटांग पर केंद्रित की। वह बता सकता था कि बूढ़ा आठवीं श्रेणी का मास्टर बैटल पालतू योद्धा था। क्या वह यात्री था? उन्होंने जी झांतांग को सिर हिलाया। आसपास की अफरातफरी को देखकर वह समझ गया कि बूढ़े आदमी ने मदद की होगी। उसने दूर से एक आधा मानव शरीर भी देखा। क्या उसे बहुत देर हो गई थी? सर, मदद करने के लिए धन्यवाद, भारी शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा ने जी झांतांग को सिर हिलाया। अभी भी नौवे दर्जे के जानवर की गंध का निशान है। क्या यह बच गया? जी झांतांग ने कोई उत्तर नहीं दिया। उसने बस वरुण की ओर देखा, नहीं, जानवर भाग नहीं पाया। यह युवक की लड़ाई द्वारा खा लिया गया था। पालतू पशु। भारी शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा को यह नहीं पता था कि जी झांतांग सवाल का जवाब देने से पहले वरुण पर एक नजर डालेगा। शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा ने विशाल बैंगनी अजगर को भी देखा, यह देखते हुए कि यह जितना होना चाहिए उससे कहीं अधिक बड़ा था। लेकिन उसने ध्यान नहीं दिया क्योंकि आखिरकार यह केवल छठी रैंक का पर्पल पाइथन था, इससे ज्यादा कुछ नहीं। जानवर का ख्याल रखा गया है, वरुण ने युद्ध के पालतू योद्धा से कहा, जो लापरवाही से उसकी ओर देख रहा था। का ख्याल रखा। शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा को इस पर विश्वास नहीं हो रहा था। उसे नौवे दर्जे के जानवर की उपस्थिति का एहसास हुआ, इसलिए वह जल्दी से वहां गया। उसे आने में महज कुछ सेकंड लगे। नौवे दर्जे के जानवर की देखभाल कैसे की जा सकती थी? यहां तक कि कोई शीर्षकधारी योद्धा भी ऐसा नहीं कर सकता था। स्तब्ध होकर भारी शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा ने नजर डाली और जल्द ही रेलवे पर खून के धब्बे देखे। खून पॉइजन क्लॉ ड्रैगन का था। वह नौवीं श्रेणी का जानवर था जिसे उसने देखा था। क्या जानवर यहां घायल हुआ था?
लेकिन चूंकि वहां कोई लाश नजर नहीं आ रही थी, इसलिए उसे लगा कि जानवर भाग गया होगा। क्या इसे बूढ़े और जवान आदमी द्वारा एक साथ काम करने के लिए मजबूर किया गया था? जब भारी शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा ने अपनी दृष्टि वापस जी झांतांग और वरुण की ओर घुमाई तो वह उन्हें सम्मान की दृष्टि से देख रहा था। उनमें से कोई भी नौवें स्थान पर नहीं था और फिर भी वे पॉइजन क्लॉ ड्रैगन को हराने के लिए सहयोग कर सके, जो उनकी ताकत का प्रमाण था। मैं वू तियानमिंग हूँ। मदद के लिए धन्यवाद। भारी शीर्षक वाला युद्ध पालतू योद्धा ईमानदार था। यह केवल उनकी ताकत के कारण नहीं था। यह तथ्य कि वे दोनों बाहर निकलने के इच्छुक थे, ने उनकी दयालुता और साहस का प्रदर्शन किया था। वू तियानमिंग को इसका सम्मान करना पड़ा। जी झांतांग ने अपना हाथ लहराया। उन्हें एक नामित युद्ध पालतू योद्धा द्वारा धन्यवाद दिए जाने पर बेहद प्रसन्नता महसूस हुई। लेकिन वरुण नहीं थे। उसने बस इतना पूछा, ट्रेन कैसी चल रही है? क्या यह यात्रा जारी रख सकता है? वू तियानमिंग ने अपना सिर हिलाया। कहना मुश्किल। मुझे पूरा विश्वास नहीं है। अन्य सभी शापित जानवरों को हराने के बाद मैं आऊंगा और तुम्हें ढूंढूंगा। कृपया इस केबिन की सुरक्षा में मदद करें। उन्होंने अपनी बात खत्म की। उसने फिर से अपनी प्रशंसा दिखाने के लिए अपनी मुट्ठियां बंद कर ली। वरुण और जी झांटांग के उत्तर की प्रतीक्षा किए बिना भारी आदमी अन्य स्थानों की जांच करने के लिए भाग गया। भारी भरकम आदमी के चले जाने के बाद जी झांतांग एक जटिल भावना के साथ वरुण की ओर मुड़े। वह थंडरहॉर्न ड्रैगन से उतरा और एक कड़वी मुस्कान के लिए मजबूर हुआ। अरे, मुझे नहीं पता था कि तुम इतने काबिल हो। हमने उस समय हस्तक्षेप करना बंद कर दिया जब हमें ऐसा नहीं करना चाहिए था। फिर केबिन में सभी आठवीं श्रेणी के युद्ध पालतू योद्धाओं में भी वरुण को शक्तिशाली माना जाएगा। जब रेड फैंटम कुत्ता उस पर हमला करने की कोशिश कर रहा था तो वरुण जी झांटांग की पोती की मदद के बिना आसानी से कुत्ते को अपने वश में कर सकता था। वरुण ने पर्पल पाइथॉन को दूर रखते हुए जवाब दिया, आप मेरी चापलूसी करते हैं सर। आप और आपकी पोती उचित उद्देश्य के लिए दूसरों की मदद करने के लिए तैयार हैं। मैं आपकी दयालुता को याद रखूंगा। जी झांतांग ने सिर हिलाया। वरुण अहंकार और उतावलेपन से मुक्त थे। कितना दयालु और शक्तिशाली युवक है। उन्होंने वैलेंट एकेडमी में पढ़ने वाले ऐसे युवाओं के बारे में केवल सुना था, लेकिन उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि वह वास्तविक जीवन में ऐसे युवाओं से मिल पाएंगे। चूंकि सभी जानवर डर गए थे, इसलिए वरुण बाहर नहीं रुका। वह और जी झांटांग एक साथ केबिन में वापस चले गए। अराजकता शांत हो गई थी। जी झांतांग के वापस आने पर केबिन में मौजूद सभी लोगों को राहत मिली। जी क्यूयू अपने दादाजी के बारे में चिंतित थी। जैसे ही उसने उसे देखा, आखिरकार वह आराम करने में सक्षम हो गई। उसने तुरंत खुद को उसकी बाहों में फेंक दिया। बाकी लोग बूढ़े को सम्मान की दृष्टि से देख रहे थे। किसी ने पूछा, सर, क्या बाहर सभी जानवर मर गए हैं? बाकी लोग उसे आशा भरी दृष्टि से देख रहे थे। जी झांतांग ने भीड़ की ओर देखा और सिर हिलाया। कुछ मर गए और कुछ भाग गए। अभी अभी एक नामित युद्ध पालतू योद्धा आया और वह अब अन्य केबिनों की मदद कर रहा है।
मुझे विश्वास है कि यह जल्द ही बीत जाएगा। सभी ने राहत की सांस ली। एक शीर्षकयुक्त युद्ध पालतू योद्धा अभी अभी वहां आया था। उनके ठीक ऊपर। इससे कई लोगों को अधिक सुरक्षित महसूस हुआ। आप एक सच्चे हीरो हैं, सर, किसी ने पहले कहा। आप हमारे हीरो हैं। वापस स्वागत है, हीरो। अन्य लोगों ने भी उसका अनुसरण किया और उत्साह में चिल्लाए। किसी को तभी पता चलेगा कि दुनिया कितनी खूबसूरत है जब वे किसी आपदा में बचाए गए थे। लोग दुष्ट स्वभाव के साथ पैदा हुए थे, लेकिन वे अपने दैनिक जीवन में दुष्ट ही बने रहेंगे जब उनमें से प्रत्येक ने दूसरे को धोखा देने की कोशिश की। लेकिन किसी आपदा के सामने वे सभी जानते थे कि उन्हें एक दूसरे पर निर्भर रहना होगा। जी झांतांग थोड़ा शर्मिंदा थे। वह जानता था कि वह ज्यादा मदद नहीं कर सका। सबसे हिंसक और क्रूर पॉइजन क्लॉ ड्रैगन को वरुण ने मार डाला था। यह उसका युद्ध पालतू जानवर अजीब बैंगनी अजगर था, जिसने जानवरों का ध्यान उसकी ओर खींचा था। जी क्यू ने अपने दादाजी की गोद छोड़ दी। जयकारों ने उसे अच्छे मूड में छोड़ दिया था। उसे अपने दादाजी पर गर्व था। जल्द ही उसने देखा कि वरुण उसके दादाजी के बगल में खड़ा था। उसकी आंखों से तुरंत क्रोध और शीतलता झलक उठी। इससे पहले जैसे ही वरुण ने छत पर दरार देखी तो वह जानबूझकर बाहर भाग गया था। उसने यह सब देखा था। वह गैर इकाई अब भी कैसे जीवित रह सकती है? तुम्हारी वापस आने की हिम्मत कैसे हुई? जी क्यू ने खर्राटा लिया। वह सीधी सादी थी, उसने कभी भी अपनी बात को गलत तरीके से रखना नहीं सीखा था। ठीक उस लड़की की तरह जिसने अपने कुत्ते को लोगों को चोट पहुंचाने की अनुमति दी थी, जी क्यू वरुण पर कोई दया नहीं दिखा रही थी। वरुण ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। जी झांतांग चौंक गए। चुप रहो, आप उसे ऐसा नहीं कह सकते। जी क्यू आश्चर्यचकित थी कि उसके दादाजी वरुण का बचाव करेंगे। वहीं बाकी लोगों ने भी वरुण को देख लिया था। वे सभी लंबे चेहरे खींचे हुए थे। मिस जी सही कह रही हैं। सर, आपको इस डरपोक व्यक्ति को बचाने की जरूरत नहीं थी। सही, मैंने देखा कि कैसे वह भागने वाला पहला व्यक्ति था। हम क्या देता है? सबसे पहले भागने वाला हमेशा सबसे पहले मरने वाला होता है, लेकिन यह बदमाश भाग्यशाली निकला। आपको वास्तव में महान महोदय को धन्यवाद देना चाहिए, आप जानते हैं। जी झांतांग उन शब्दों को सुनकर आशंका से भर गए। वह जानता था कि वह युवक कितना भयानक था। वह भविष्य में एक शीर्षकयुक्त युद्ध योद्धा बन सकता है। जैसे जैसे लोग अधिक से अधिक असभ्य शब्द कह रहे थे, जी झांटियन ने अपना हाथ उठाया और सभी को चुप करा दिया। उसने संजीदगी से समझाया, सुनो, यह आदमी ने मदद की है और इसीलिए जानवर चले गए हैं। वह वही है जिसने जानवरों के नेता नौवें दर्जे के जानवर को मारने में मदद की थी। वह वरुण का परिचय कराना चाहता था, लेकिन उसे पता चला कि वह वरुण का नाम नहीं जानता है। वह बस एक सामान्य नाम का उपयोग कर सकता है।
जी झांतांग की टिप्पणी ने सभी को चौंका दिया। जी क्यू ने इसे तर्क से परे पाया। दादाजी, आपने अभी क्या कहा? क्या तुमने ऐसा कहा? उसने भी मदद की। जी झांतांग ने मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। सिर्फ मदद नहीं की, उन्होंने महान योगदान दिया। जी क्यू ने वरुण को संदेह की दृष्टि से देखा। यह आदमी सिर्फ मदद करने के लिए बाहर भागा था। क्या मैंने उसे गलत समझा? बाकी लोगों ने वरुण का आकार बढ़ाया। किसी को विश्वास नहीं था कि यह युवक खतरनाक जानवरों को हराने में बहुत मदद कर सकता है। इस बात की तो बात ही छोड़ दें कि जब कोई नौवीं श्रेणी का जानवर था, जैसा कि जी झांतांग ने उल्लेख किया था, वह युवक उस प्रकार के जानवर के साथ क्या कर सकता था? कुछ ने इस पर विश्वास किया और कुछ ने नहीं। बाद वाले ने सोचा कि बूढ़े व्यक्ति ने सिर्फ वरुण का बचाव किया था क्योंकि वह लोगों द्वारा लगातार युवक पर आरोप लगाना बर्दाश्त नहीं कर सकता था। वैसे भी उन्होंने वरुण पर आरोप लगाना बंद कर दिया है। उन्होंने इसे जाने देने का फैसला किया। वरुण ने उन लोगों की बातों पर कोई ध्यान नहीं दिया। चूंकि उन्होंने अब उसकी आलोचना न करने का निर्णय ले लिया था, इसलिए उसे अपना बचाव करने का प्रयास करने का मन भी नहीं हुआ। उसने केवल इसलिए हस्तक्षेप किया था क्योंकि वह ट्रेन को जानवरों द्वारा नष्ट होने से बचाना चाहता था, जिससे उसकी यात्रा में देरी होगी। उन यात्रियों की वजह से उसने मदद नहीं की। श्री हुआंग कहाँ है? एक लड़की ने घबराते हुए पूछा। यह वह लड़की थी जिसके पास रेड फैंटम डॉग था। लड़की चिंतित थी। वह काफी देर तक वहां इंतजार करती रही, लेकिन उसे अपने नौकर का कोई पता नहीं चला। कोई अन्य विकल्प न होने पर उसे जी झांटांग और वरुण से पूछना पड़ा। उसके साथ रहने वाले दो उन्नत युद्ध पालतू योद्धा भी चिंतित थे। उनका और जी झांतांग का विवाद था। बटलर की उपस्थिति के बिना जी झांतांग कोई ऐसा व्यक्ति नहीं था जिसे वे हरा सकें। जी झांतांग ने वरुण की ओर देखा। वह मर चुका है, वरुण ने लापरवाही से उत्तर दिया। लड़की भयानक रूप से पीली पड़ गई। दोनों अंगरक्षक आश्चर्यचकित रह गए। उनमें से एक केबिन की छत पर चढ़ गया। जल्द ही उसे बूढ़े आदमी के शरीर का निचला हिस्सा मिल गया। ड्रैगन अभी भी वहीं था, अवशेषों के बगल में। हालांकि अनुबंध टूट गया था, जानवर को अवशेषों से कुछ परिचित महसूस हो सकता था, यह जाने को तैयार नहीं था। अंगरक्षक अवशेषों को निकालना चाहता था, लेकिन अजगर ने अपने नुकीले दांत निकाल दिए। फिर भी यह जानते हुए कि यह इंसानों की दुनिया में था और कोई अन्य ड्रैगन मौजूद नहीं था, ड्रैगन ने आवेग में हमला करने से परहेज किया। अजगर ने शव को पकड़ लिया, दीवारें तोड़ दी और भाग गया। बॉडीगार्ड ने केबिन में वापस जाने से पहले ड्रैगन को जाते हुए देखा। उसने लड़की को बताया कि उसने क्या देखा था। लड़की और भी पीली पड़ गई। उसने अपने होंठ काटे और जी झांतांग की ओर देखा जो दूर खड़ा था। उसका मानना था कि जी झांतांग और वरुण ने निश्चित रूप से कुछ साजिश रची थी जब वरुण बच गया था, लेकिन उसके बटलर हुआंग की मृत्यु हो गई थी। बूढ़े आदमी ने उसके नौकर पर झपट्टा मारा होगा। याद?
दोनों अंगरक्षकों ने लड़की को घबराहट से देखा, उन्हें डर था कि वह फिर से कोई गड़बड़ी पैदा करेगी। चूँकि मक्खन खत्म हो गया था, जी झांतांग उनके लिए बहुत शक्तिशाली था। लड़की ने बस अपने दांत पीस लिए और चुप रहने का फैसला किया। केबिन शांत हो गया। हमले के बाद कोई भी बातचीत करने के मूड में नहीं था। वे बातचीत करने से डरते थे कि कहीं और जानवरों को वहाँ फुसलाकर न ले जाया जाए। शांति में वे अन्य केबिनों को हिलते हुए सुन सकते थे। झटके आए और चले गए। हर कोई चिंतित था। प्रत्येक झटके का मतलब होगा कि दूसरे केबिन पर हमला हो रहा है और लड़ाई चल रही है। समय आगे बढ़ता गया। आधा घंटा बीत गया। पिछले दस मिनट में कोई और शोर सुनाई नहीं दिया। जब सभी ने सोचा कि जानवर चले गए हैं तो उन्होंने ऊपर से चीखने की आवाज़ सुनी। बहुत से लोग चिंतित थे। वे तुरंत जी झांतांग की ओर मुड़े जो उनके मन को शांत कर सकते थे। कोई नहीं आया। वरुण ने भी गड़बड़ी देखी। उसने ऊपर देखा। घरघराहट की आवाज़ बंद हो गई। छत पर से कोई नीचे आ गया। यह भारी शीर्षक वाला युद्ध पालतू योद्धा था, जिससे वरुण और जी झांतांग की मुलाकात वू तियानमिंग से हुई थी। वू तियानमिंग को देखकर परिचारक बहुत खुश हुए। आपसे मिलकर अच्छा लगा, माउंटेन ब्रेकर, उन्होंने आदरपूर्वक प्रणाम किया। एक आदमी को हवा में मंडराता देख अन्य यात्री आश्चर्यचकित रह गए और यह आश्चर्य जल्द ही खुशी में बदल गया। एक शीर्षकयुक्त युद्ध पालतू योद्धा। हमारी मदद करें, कोई चिल्लाया। पिछले आधे घंटे में किसी जानवर ने उन पर हमला नहीं किया, लेकिन यात्री अभी भी ट्रेन और सुरंग दोनों को छोड़ने के लिए उत्सुक थे, जो कि अंधेरा और उमस भरा था। वे मानसिक रूप से टूटने की कगार पर थे। वू तियानमिंग ने मदद की गुहार अनुत्तरित छोड़ दी। उसने चारों ओर देखा, लेकिन कोई खून के धब्बे या शव नहीं दिखे, जिसकी उसे उम्मीद नहीं थी। उन्होंने जी झांटांग और वरुण पर एक नज़र डाली। सर, मैं बहुत जल्दी में था और मेरे पास आपको ठीक से धन्यवाद देने का समय नहीं था, वू तियानमिंग ने जी झांतांग से कहा। जी झांतांग ने अपना हाथ लहराया। बड़ी क्षमता के साथ बड़ी जिम्मेदारियाँ भी आती हैं। अपने लोगों की सुरक्षा करना हमारा काम है। वो तियानमिंग बूढ़े व्यक्ति के लिए और भी अधिक सराहनीय हो गया। मैंने अभी कंडक्टर से पूछा है। इस बार हमला बड़े पैमाने पर था। कई नौवें दर्जे के जानवर आए और कई केबिनों पर हमला हुआ। ट्रेन इतनी क्षतिग्रस्त है कि आगे बढ़ना संभव नहीं है। लेकिन हमने पहले ही निकटतम स्टेशन को एक संदेश भेज दिया है। करीब पंद्रह घंटे में नई ट्रेन आ जाएगी। आप नई ट्रेन में मुफ़्त में बदलाव कर सकते हैं। कुछ देर रुकने के बाद उसने आगे कहा, सर, यदि आप जल्दी में हैं तो हम आपको आपके गंतव्य तक ले जाने के लिए कुछ उड़ने वाले पालतू जानवरों की व्यवस्था कर सकते हैं। धन्यवाद कहने के तरीके के रूप में यह आप दोनों के लिए एक विशेष उपहार है। बोलते बोलते उसने वरुण की ओर एक और नज़र डाली। केबिन में मौजूद यात्रियों ने राहत और आश्चर्य से एक दूसरे की ओर देखा। वे मदद नहीं कर सके, लेकिन अपना ध्यान वरुण पर केंद्रित कर दिया। तभी जी झांतांग ने उल्लेख किया था कि उस युवक ने मदद की थी, लेकिन उन्होंने उस पर विश्वास नहीं किया।
हालाँकि शीर्षक युद्ध पालतू योद्धा ने भी ऐसा ही कहा था। तो फिर यह सच होना ही था। उन्होंने युवक को गलत समझा था। किसी को दोषी महसूस हुआ। युवक मदद के लिए बाहर भागा था, लेकिन उन्हें लगा कि वह भाग रहा है और उन्होंने उस पर इसका आरोप लगाया। कितना शर्मनाक। तीमारदारों को भी शर्मिंदगी महसूस हुई। उन्होंने जी झांतांग से मदद करने के लिए कहा था क्योंकि वह एक मास्टर बैटल पालतू योद्धा थे। लेकिन वरुण एक युवा व्यक्ति जो शायद उनसे भी कमजोर था, फिर भी बाहर निकलने को तैयार था। उस साहस ने उन्हें शर्मसार कर दिया था। जी किव्यू को एहसास हुआ कि उसने वास्तव में वरुण को गलत समझा था। उसने उसकी ओर देखा, केवल यह देखने के लिए कि वह पूरे समय शांत बना हुआ था। उसे अपने आरोप पर पछतावा हुआ। यदि वह मदद करने वाली होती और उसके साथ गलत व्यवहार किया जाता तो उसे भी बहुत निराशा होती। वह झिझक रही थी, सोच रही थी कि क्या उसे माफी मांगनी चाहिए। उसी समय वरुण ने आगे कदम रखा था। उन्होंने वू तियानमिंग से पूछा, मुझे होली लाइट बेस सिटी जाने की जल्दी है, क्या आप मुझे वहां पहुंचा सकते हैं? Holy light base city. Ji Zhantang और जी कियूयू आश्चर्यचकित थे। वही उनकी मंजिल भी थी। वू तियानमिंग ने सिर हिलाया। जरूर, मैं एक उड़ने वाले पालतू जानवर की व्यवस्था करूंगा ताकि आप समय पर या समय से पहले पहुंच सकें। यह सुनकर वरुण खुश हो गए। अच्छा सर, आप कैसे हैं? वू तियानमिंग ने जी झांतांग से पूछा। जी झांतांग थोड़ा झिझके। उन्होंने उत्तर दिया, हम होली लाइट बेस सिटी भी जा रहे हैं। क्या संयोग है? वू तियानमिंग ने सिर हिलाया। कोई बात नहीं सर, हम भी उड़ने वाले पालतू जानवर लाना चाहते हैं। हम आपको पैसे की पेशकश कर सकते हैं। सर, मैं वेल ओशन बेस सिटी के सन परिवार से हूं। अन्य यात्री अपनी जरूरतों के बारे में चिल्लाने के लिए इंतजार नहीं कर सकते थे। अभी जो कुछ हुआ था, कोई भी निश्चित रूप से नहीं कह सकता था कि जानवर वापस आएंगे या नहीं। हर कोई उस जगह को जल्दी छोड़ना चाहता था। वू तियानमिंग ने एक लंबा चेहरा खींचा। उसने खर्राटे लेकर सभी को शांत कर दिया। यह सिर्फ उन दोनों के लिए है। उनके बिना आप में से कई लोग मर गए होते। अगर आप इंतजार नहीं करना चाहते तो कोई और आएगा और आपके लिए व्यवस्था करेगा। आप अनुरोध दर्ज कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं पता कि आपके अनुरोध का उत्तर दिया जाएगा या नहीं। युद्ध के पालतू योद्धा शीर्षक से भयभीत यात्रियों ने चीखना बंद कर दिया। साहब, कृपया अपना सामान लेकर आए। मुझे जैसे ही वू तियानमिंग ने जी झांतांग और वरुण की ओर रुख किया, उन्होंने फिर से दयालु स्वर अपनाया। हमारे पास ज्यादा सामान नहीं है। जी झांतांग ने अपनी पोती का हाथ थाम लिया। वरुण ने अपना बैग पहले से ही भंडारण स्थान में रख दिया था ताकि वह एक पल की सूचना पर निकल सके। वे जाने के लिए तैयार थे। वू तियानमिंग ने सिर हिलाया और रोते हुए बाहर निकल गया। जी झांतांग और उनकी पोती केबिन से बाहर निकले। वरुण ने भी ऐसा ही किया। चलो चलें, वू तियानमिंग ने कहा। वरुण, जी झांतांग और उनकी पोती पर एक शक्ति क्षेत्र डाला गया था। बिजली क्षेत्र ने उन्हें हवा में ले लिया और सुरंग से बाहर उड़ा दिया। वरुण ने स्वयं को उस शक्ति द्वारा संचालित होने दिया। लेकिन दूसरी ओर जी झांटांग और उनकी पोती कुछ घबराए हुए थे। यह पहली बार था कि वे अपने लड़ाकू पालतू जानवरों पर सवार हुए बिना हवा में थे। वे बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे थे।
वे दोनों युद्ध के पालतू योद्धाओं से और भी अधिक भयभीत हो गए। भले ही जी झांतांग शीर्षक क्षेत्र से केवल एक रैंक नीचे था, अंतिम चरण कहीं अधिक कठिन था। सुरंग में उन्होंने कई मरे हुए जानवर देखे थे, साथ ही टूटे हुए केबिन भी देखे थे। सुरंग में कुछ मानव अवशेष भी पाए गए। बदबू गंदी थी। सुरंग में खून की गंध भर गई। इतने सारे शवों को देखकर जी झांतांग और उनकी पोती दुखी हो गए। जैसे ही वे आगे बढ़े, चारों में से किसी ने एक शब्द भी नहीं कहा। जल्द ही वे धीमे होने लगे। उनके आगे एक खड़ी सुरंग थी। वू तियानमिन ने उन तीनों को लिया और ऊपर की ओर उड़ गया। वे शीघ्र ही अंत में पहुँचे और स्वयं को सतह के स्तर पर पाया। वे एक उजाड़ स्थान पर थे जहाँ जंगली घासें उग रही थीं। वहाँ भारी भीड़ थी, लोग चिकित्सा उपयोग के लिए अस्थायी तंबू बना रहे थे। वहाँ घायलों का इलाज चल रहा था। दूरी पर लोगों का एक समूह, लगभग तीस लोग। उन्होंने वर्दी नहीं पहनी हुई थी, कुछ लोगों ने सुंदर कपड़े पहने हुए थे, जबकि अन्य ने सादे कपड़े पहने हुए थे, लेकिन वे काफी मजबूत लग रहे थे। उनमें से अधिकतर लोग सुरक्षित थे। वे सभी निजी केबिन से हैं और किसी ने वही किया जो आपने किया, खड़े हुए और मदद की, वू तियानमिंग ने उतरते हुए कहा और धीरे से वरुण के साथ साथ जी झांतांग और उनकी पोती को भी जमीन पर गिरा दिया। जी झांतांग और उनकी पोती ने उनकी ओर देखा। उनमें से अधिकांश सुरक्षित थे और उन पर खून का कोई निशान भी नहीं था। ऐसा लग रहा था जैसे जानवर के हमले का उनसे कोई लेना देना नहीं था। जो लोग निजी केबिनों में सवार हुए थे, वे या तो अमीर थे या प्रभावशाली थे। वे बड़े आलू थे या बड़े आलू से संबंधित थे। माउंटेन ब्रेकर वे कौन हैं? जैसे ही वू तियानमिंग उतरा, एक दुबले पतले मध्यम आयु वर्ग के व्यक्ति ने उसे भौहों से देखा। मुझे यकीन है कि निजी केबिन के सभी लोग यहाँ हैं। वू तियानमिंग ने उत्तर दिया, वे तीनों साहसपूर्वक मदद के लिए बाहर गए। मदद करना? दुबले पतले अधेड़ उम्र के आदमी ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। उसने जी झांतांग की ओर देखा। आठवें दर्जे के मास्टर बैटल पालतू योद्धा होने के नाते जी झांतांग वास्तव में बहुत मददगार हो सकते थे। जहाँ तक उसके साथ आई लड़की की बात है, दुबले पतले अधेड़ उम्र के आदमी ने समझा कि वह बूढ़े आदमी का परिवार है। तुम तीनों एक साथ हो, अधेड़ उम्र के आदमी ने देखा कि वरुण उस बूढ़े आदमी और लड़की के उतना करीब नहीं लग रहा था। जी झांतांग ने सम्मान के साथ कहा, हम एक ही केबिन से हैं। दुबले पतले अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने वरुण की ओर देखा और वू तियानमिंग से कहा, इस बुजुर्ग ने मदद की है, इसलिए वह जा सकता है। परंतु तुम्हें उस युवक को वापस ले जाना चाहिए। अभी कई लोगों ने मदद की है। यहाँ किसी को भी मत ले जाओ। हमारे पास इतने सारे लायन ईगल्स नहीं हैं, आप जानते हैं। तब जी झांतांग को समझ आया कि यह प्रश्न क्यों उठाया गया था। उसने डरते हुए वरुण की ओर देखा। वू तियानमिंग ने भौहें चढ़ा दी। उन दोनों ने मिलकर काम किया और नौवें दर्जे के जानवर को पीछे धकेल दिया। इस तरह के योगदान के लिए यह युवा विशेष सम्मान का हकदार है।
एक साथ काम किया, दुबला पतला अधेड़ हंसने लगा। कहिए, क्या होगा अगर मुझे एक औसत व्यक्ति मिल जाए और नौवीं रैंक वाले को हराने के लिए उस आदमी के साथ काम करूँ? क्या मुझे उसे भी श्रेय देना होगा? मुझे धीमा करने के लिए। वू तियानमिन ने एक लंबा चेहरा खींचा। यह सिर्फ़ एक व्यक्ति था। बहस की ज़रूरत क्यों? वह बता सकता था कि अधेड़ उम्र का आदमी वरुण को निशाना नहीं बना रहा था, बल्कि जानबूझकर उसके लिए चीज़ें अजीब बना रहा था। उसके और अधेड़ उम्र के व्यक्ति के बीच खराब संबंध थे। वह केवल उन्हें सार्वजनिक रूप से शर्मिंदा करने की कोशिश कर रहा था। अगर आपको जो औसत आदमी मिला, उसने नौवीं श्रेणी के जानवर के सामने खड़े होने की हिम्मत की तो मैं उस आदमी की साहस की प्रशंसा करूँगा, भले ही उसने कुछ और न किया हो, वू तियानमिन ने जवाब दिया। जब वरुण ने कार्रवाई की तो वह वहाँ नहीं था। हालाँकि वरुण में जी झांतांग के साथ खड़े होने का साहस था। केवल इसी कारण से वू तियानमिन वरुण को बहुत सम्मान देते थे। जी झांतांग को शर्मिंदगी महसूस हुई। वह ठीक ठीक जानता था कि क्या हुआ था। यह वह था जिसने मदद नहीं की। माई लॉर्ड सर, आपने गलत समझा है। वह नौवीं श्रेणी का जानवर। यह आपकी बात करने की जगह नहीं है। जी झांतांग ने उनके शब्दों को निगल लिया और उनका चेहरा धुंधला हो गया। दुबले पतले मध्यम आयु वर्ग के व्यक्ति ने अपनी आँख के कोने से जी झांतांग को देखा। पूर्व ने वू तियानमिन से कहा, साहस है ना? मैं आपसे बहस नहीं करना चाहता। ठीक है, आप कहते हैं कि उसमें साहस है। इसलिए बाद में जब लायन ईगल आए तो मदद न करें। यदि उसमें स्वयं लायन ईगल की पीठ पर चढ़ने का साहस और हिम्मत है तो मैं उसे हमारे साथ यात्रा करने दूँगा। वू तियानमिन को इस पर विश्वास नहीं हो रहा था। गर्जन। तभी दूर क्षितिज से एक दहाड़ सुनाई दी। दहाड़ शेर और जानवर का मिश्रण थी, एक तेज आवाज़ जो भयानक रूप से मर्मज्ञ थी। चौंक कर सभी ने ऊपर देखा और कई विशाल आकृतियों को आते देखा। जैसे जैसे आकृतियाँ नज़दीक आती गईं, लोगों को पता चला कि वे आकृतियाँ पहाड़ जैसे शेरों की थीं जिनकी भयंकर आँखें और लंबे नुकीले दांत थे। वे शेर देखने में बहुत भयानक थे। शेरों के दो गहरे बैंगनी पंख थे जिनकी लंबाई एक दर्जन मीटर से अधिक थी। उन सभी को काठी पहनाया गया था। टकराना, टकराना, टकराना। जैसे ही लायन ईगल्स उतरा, जमीन हिल गई और हवा की धारा ने लोगों के रोंगटे खड़े कर दिए। बैंगनी बादल शेर ईगल्स। जी क्यू को लगा कि उसका दिल तेजी से धड़क रहा है। लायन ईगल्स के कई प्रकार थे और उनमें से सबसे कमजोर पांचवीं रैंक का था। लेकिन पर्पल क्लाउड लायन ईगल्स काफी दुर्जेय थे। वे आठवीं श्रेणी के थे और काफी आक्रामक थे। दुबले पतले अधेड़ उम्र के आदमी के शब्दों को याद करते हुए जी क्यू ने चिंता से वरुण की ओर देखा। पहले वीआईपी को आने दीजिए, दुबले पतले अधेड़ उम्र के आदमी ने अपना हाथ लहराया। किसी ने तुरंत लायन ईगल्स को नियंत्रित करने के लिए एक कदम उठाया और उन लोगों को लायन ईगल्स पर चढ़ने के लिए आमंत्रित किया, जिन्होंने अच्छे कपड़े पहने थे या जो शक्तिशाली लग रहे थे। प्रत्येक लायन ईगल में पाँच निश्चित सीटें थीं।
लायन ईगल की गर्दन के पीछे मास्टर उर्फ पायलट के लिए एक और सीट थी। निजी केबिनों से वीआईपी लोग एक के बाद एक लायन ईगल्स पर चढ़े। एक बार सीटें ले लेने के बाद पर्पल क्लाउड लायन ईगल अपने मालिक के आदेश के तहत आकाश में उड़ जाएगा। दुबले पतले अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने कहा, आप जिन्होंने वीरतापूर्वक काम किया है, अब जा सकते हैं। जो लोग पास खड़े थे वे शेर ईगल्स की पीठ पर चढ़ गए। जी झांतांग, उनकी पोती, साथ ही अन्य केबिनों में मदद करने वाले अन्य लोग एक पर्पल क्लाउड लायन ईगल पर चढ़ गए। जिन लोगों ने मदद की पेशकश की थी उनमें से अधिकांश उन्नत युद्ध योद्धा या जी झांटांग जैसे मास्टर युद्ध योद्धा थे। वे पर्पल क्लाउड लायन ईगल्स से नहीं डरते थे, लेकिन वे एक ही समय में हल्के से चलते थे और गुस्से वाले पालतू जानवर को भड़काने से डरते थे। दादाजी। वरुण जमीन पर अकेले खड़े थे। जी क्यू इसे बर्दाश्त करने में असमर्थ थे। उसने अपने दादाजी की आस्तीन खींची। जी झांतांग ने आह भरी। उसने तभी वरुण का बचाव करने की कोशिश की, लेकिन अधेड़ उम्र के व्यक्ति को इसकी परवाह भी नहीं हुई। सच है, बूढ़े योद्धा ने मदद की थी, लेकिन जहां तक मध्यम आयु वर्ग के युद्ध पालतू योद्धा का सवाल था, जी झांतांग कुछ भी नहीं था। और फिर भी बूढ़ा आदमी वरुण के बारे में इतना चिंतित नहीं था। उसने देखा था कि कैसे वरुण ने सूट पहने उस बूढ़े आदमी को मुक्का मारकर मार डाला था। जी झांतांग को यकीन नहीं था कि यह एक गुप्त हमला था, लेकिन वह जानते थे कि वह युवक कमजोर नहीं था। पर्पल क्लाउड लायन ईगल्स औसत उन्नत युद्ध पालतू योद्धाओं को डरा सकता है, लेकिन वरुण को नहीं। चिंता मत करो, वह ठीक हो जाएगा। वह आपकी सोच से कहीं अधिक शक्तिशाली है, जी झांतांग ने अपनी पोती को सांत्वना देने के लिए फुसफुसाया। जी क्यू ने कुछ और कहने की कोशिश की तभी उसे एक तेज झटका महसूस हुआ। जिस पर्पल क्लाउड लायन ईगल पर वे बैठे थे, उसने अपने पंख फड़फड़ाए थे और काफी ऊंचाई तक उड़ गया था। एक पल में वह जमीन पर खड़े लोगों को बिल्कुल भी नहीं देख सकी। अंतिम एक दुबले पतले अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने वू तियानमिंग की ओर देखा और एक नजर वरुण पर डाली। यह मत कहो कि मैंने तुम्हें कभी मौका नहीं दिया। जाना। तियानमिंग ने कहा कि तुमने नौवीं श्रेणी के जानवर का सामना करने का साहस किया। वह मुझे दिखाओ। वू तियानमिंग ने अधेड़ उम्र के व्यक्ति की ओर देखा और फुसफुसाकर वरुण से कहा, बस जाओ और किसी भी बात की चिंता मत करो। अगर शेर ईगल आप पर हमला करेगा तो मैं आपकी रक्षा करूंगा। उन्होंने वरुण को सुरक्षित महसूस कराने के लिए ऐसा कहा। आखिरकार डर अक्सर खतरे की चिंता से आता है। वरुण ने कुछ नहीं किया। उसने दुबले पतले अधेड़ उम्र के आदमी से पूछा, तुम कौन हो? मुझे तुम्हें कुछ भी क्यों दिखाना है? दुबला पतला अधेड़ उम्र का व्यक्ति उस बात पर विश्वास नहीं कर पा रहा था जो उसने अभी अभी सुनी थी। वू तियानमिन भी आश्चर्यचकित थे। उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि वरुण इतने बोल्ड हो सकते हैं। पंक, तुमने अभी क्या कहा? दुबला पतला अधेड़ उम्र का व्यक्ति होश में आया। क्रोध के आवेश में उसने वरुण को धमकाने की कोशिश करते हुए अपनी सूक्ष्म शक्तियां जुटाईं। वू तियानमिन इस अवसर पर पहुंचे। उन्होंने वरुण को अत्यधिक तनाव से बचाने के लिए उसके ऊपर सूक्ष्म शक्ति ढाल की एक परत स्थापित की। पर्याप्त। क्या आप उसे पीटना चाहते हैं?
दुबले पतले अधेड़ उम्र के आदमी ने उसकी ओर घूरकर देखा। मैं एक पालतू योद्धा हूँ, मुझे इस तरह अपमानित नहीं किया जाएगा। वह आज इस जगह को जीवित नहीं छोड़ेगा। वू तियानमिंग ने कदम नहीं हटाया। वह जानता था कि वरुण ने असभ्य व्यवहार किया था और उसने एक पालतू योद्धा योद्धा को नाराज़ कर दिया था। साथ ही वह ये शब्द सुनकर बहुत खुश हुआ। जब तक मैं यहाँ हूँ, आप उसे चोट नहीं पहुंचाएँगे, वो तियानमिन थोड़ी सी भी रियायत नहीं देने वाला था। वो तियानमिन, आपका क्या मतलब है? उसने मेरा अपमान किया है और फिर भी आप उसका बचाव कर रहे हैं। क्या तुम अपने आप को मेरा दुश्मन बनाने की कोशिश कर रहे हो? दुबला पतला अधेड़ उम्र का आदमी वू तियानमिन को घूरता रहा। वू तियानमिन ने व्यंग्य किया। हम ऐसा नहीं था कि यह पहला दिन था जब हमारे बीच असहमति हुई थी और हर कोई इसे जानता था। तो क्या हुआ? जब आप एक पसंदीदा युद्ध योद्धा हैं तो आपको ऐसे युवा व्यक्ति के साथ इतना प्रतिस्पर्धी क्यों होना पड़ता है? मुझे भी आप पर शर्म आती है। क्या तुमने उसका अपमान नहीं सुना? नहीं। उस उत्तर ने उस दुबले पतले अधेड़ उम्र के व्यक्ति को क्रोधित कर दिया। उसने वरुण पर नज़र डाली जो वू तियानमिन के पीछे खड़ा था, फिर उसने अपने दांत काटे और एक गहरी सांस ली। अच्छा मैं रुक जाऊँगा। उसे लायन ईगल तक चढ़ने दो। लेकिन हमें एक सौदा करना होगा। यदि वह नहीं कर सकता तो आप मुझे दोष नहीं दे सकते। वू तियानमिंग ने उस पर व्यंग्य किया। आपको कामयाबी मिले। चिंता मत करो। मुझे तुम्हें मिल गया है, उन्होंने पलटकर वरुण का हौसला बढ़ाया। ओवी, वरुण ने आँखें मूंद लीं। उस दुबले पतले अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने अच्छे शब्द कहे थे, लेकिन वह बता सकता था कि वह अपना जीवन समाप्त करने के लिए और भी अधिक दृढ़ था। फिर भी वह मुँह और जीभ के विवाद पर समय बर्बाद करने के मूड में नहीं था। वह पीछे मुड़ा और विशाल शेर ईगल को देखा। वरुण ने खुद को ज़मीन से ऊपर उठाने के लिए लात मारी और लायन ईगल की पीठ पर चढ़ गया। जैसे ही वरुण उछला, शेर चील ने अप्रसन्न होकर खर्राटे भरी। बाकी लोग हमेशा सावधानी से उसके पंखों पर चढ़ते थे और यह आदमी इतनी बेरहमी से ऊपर कूद गया था। जब शेर ईगल अपने गुस्से पर काबू पा रहा था, उसकी पूंछ के सिरे से तेज दर्द महसूस हुआ। पूंछ उसका सबसे कमज़ोर हिस्सा था और ऐसा दर्द लायन ईगल को उत्तेजित करने का सबसे आसान तरीका था। गर्जन। बैंगनी बादल शेर ईगल की आँखें लाल हो गईं। शेर ईगल इंसान पर और भी अधिक क्रोधित था और उसे नष्ट करना चाहता था। जब शेर ईगल कार्रवाई का सहारा लेने वाला था, अचानक उसने उसकी आँखों में देखा दो ठंडी आँखें। ऐसा लग रहा था मानो उस जोड़ी आँखों में राक्षस छुपे हुए हों। राक्षस दुष्ट और क्रूर थे। उस नज़र ने शेर ईगल के दिल के गुस्से पर ठंडा पानी डाल दिया था। पालतू जानवर की आँखें साफ़ हो गईं। शेर ईगल उस युवक को घूरकर कांपने लगा और खुद को ज़मीन पर गिरने से नहीं रोक सका। जानवर ने अपने पंख उसके सिर पर रख दिए, मुड़ गया और कांपने लगा। वह प्रतिक्रिया सभी के लिए आश्चर्य की बात थी। एक सेकंड पहले शेर ईगल गुस्से में था, लेकिन अगले ही पल वह भयभीत हो गया, बटेर की तरह कांपने लगा। वरुण बैठ गया था। लायन ईगल की पिछली पाँच सीटों में से चार सीटें ले ली गई थीं।
जो चार लोग पहले से ही वहां मौजूद थे, वे यह देखकर आश्चर्यचकित रह गए कि अभी क्या हुआ था। वरुण ने खाली सीट पर नजर डाली। बैठने के बजाय वह गुस्से से पलट गया। क्या? दुबला पतला अधेड़ उम्र का आदमी यह देखकर दंग रह गया कि पर्पल क्लाउड लायन ईगल कैसे डर से कांप रहा था। तभी उसने गुप्त रूप से शेर ईगल को उकसाया था, जिसे डर के बजाय क्रोध से भरा होना चाहिए था। इसके अलावा लायन ईगल शुरुआत में गुस्से में था। इसे अचानक डर क्यों लगने लगा? लायन ईगल्स को आक्रामक जानवर माना जाता था। जब वह इसका पता लगाने की कोशिश कर रहा था तो उसे घातक खतरे का एहसास हुआ। उसने ऊपर देखा और देखा कि वह युवक शेर ईगल की पीठ पर खड़ा है। वह उस युवक से आश्चर्यचकित था जो उस पर जान से मारने की नियत से हमला कर रहा था। वह बच्चा मुझे मारना चाहता है? कितनी अजीब बात है। अधेड़ उम्र का आदमी यह भी तय नहीं कर पा रहा था कि वह उसे डांटे या उस पर हंसे। यह गुंडा अपने आप को कौन समझता है? वह तो कुछ भी नहीं है। आपका और मेरा अतीत में कोई मतभेद नहीं था, लेकिन फिर भी आपने जानबूझकर मेरे रास्ते में बाधाएं खड़ी की। मैं आपके लिए चीजों को बहुत कठिन नहीं बनाऊंगा। यदि आप मेरे एक मुक्के से बच सकते हैं तो जो कुछ हुआ वह पुल के नीचे पानी होगा और मैं अतीत के बारे में कोई बड़ा उपद्रव नहीं करूंगा। वरुण ने अपने हाथ अपनी पीठ के पीछे कर लिए और अधेड़ उम्र के आदमी को घूर कर देखा। उन्होंने शांत स्वर में बात की और उनकी आवाज सभी के लिए स्पष्ट थी। दुबला पतला अधेड़ उम्र का आदमी अकेला नहीं था जो हैरान था। वू तियानमिंग जो वरुण के शेर ईगल की पीठ पर चढ़ने के बाद भी अपनी खुशी का अनुभव कर रहा था भी स्तब्ध था। लायन ईगल पर सवार अन्य चार लोगों ने वरुण की ओर ऐसे देखा जैसे वह कोई बेवकूफ हो। क्या यह आदमी अपने दिमाग से बाहर था? उसे एक शीर्षक वाले पालतू योद्धा को चुनौती देने का साहस किसने दिया? कमीने, तुम यहां से जीवित नहीं जा रहे हो। दुबले पतले अधेड़ उम्र के आदमी ने आखिरकार वरुण की बातों पर अमल किया। वह आदमी गुस्से से आग बबूला हो गया। वरुण ने पहले से ही इस अधेड़ उम्र के व्यक्ति में हत्या के इरादे को उत्तेजित कर दिया था जो अपमान का एक और दौर बर्दाश्त नहीं करेगा। उसे इसकी परवाह नहीं थी कि वू तियानमिंग उस युवक की रक्षा करेगा या नहीं। वह उसे मारने वाला था। एक शीर्षकयुक्त युद्ध पालतू योद्धा का अपमान नहीं किया जाएगा। वू तियानमिंग आश्चर्य से गूंगा हो गया। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि शांत दिखने वाला युवक इतनी घमंड भरी बातें कर पाएगा। यहां तक कि वू तियानमिंग भी वरुण का बचाव करने का कोई कारण नहीं ढूंढ पाए। आखिरकार वरुण एक नामित युद्ध पालतू योद्धा का अपमान और अपमान कर रहे थे। स्वयं ऐसे रैंक का होने के नाते वू तियानमिंग व्यावहारिक रूप से स्वीकार करेगा कि यदि वह फिर से वरुण का पक्ष लेता है तो वह शीर्षक वाले रैंक के लोगों के साथ गंभीरता से व्यवहार नहीं करेगा। क्या आप तैयार हैं? वरुण ने शांति से फिर पूछा। अत्यधिक क्रोध के कारण दुबला पतला अधेड़ उम्र का आदमी लगभग हंसने लगा। जवाब देते हुए उसकी आंखों में ठंडक की चमक उभर आई, आओ और मुझे दिखाओ कि तुम क्या कर सकते हो। यह मत कहो कि मैं तुम्हारे साथ अनुचित व्यवहार कर रहा हूं। यदि तुम मुझ पर प्रहार कर सकते हो तो मैं तुम्हें क्षमा कर दूंगा। जरूर। वरुण के अंदर सूक्ष्म शक्तियां उमड़ पड़ी। उसे खत्म कर दो। उन्होंने जो सूक्ष्म शक्तियां जुटाईं वे केवल सातवीं रैंक पर थीं।
फिर भी उसके आसपास के लोग अभी भी सदमे में थे। वे नहीं जानते थे कि वह युवक पहले से ही एक उन्नत युद्ध योद्धा था। उस तथ्य ने ही प्रदर्शित किया था कि वह युवक प्रतिभावान था। हालाँकि यह प्रतिभा बहुत घमंडी थी। वाह! वरुण ने अचानक एक चाल चली। वह शेर ईगल की पीठ से कूद गया और आकाश में दुबले पतले अधेड़ उम्र के आदमी की ओर उड़ गया। उड़ना? देखने वालों को इस बात पर यकीन ही नहीं हुआ। दुबला पतला अधेड़ उम्र का आदमी पूरी तरह से भ्रमित होकर वरुण को देखता रहा। वह युवक शीर्षक रैंक पर था। अगले ही पल उस दुबले पतले अधेड़ उम्र के व्यक्ति को लगा कि कुछ हत्या का इरादा सीधे उसकी ओर बढ़ रहा है। दुबला पतला अधेड़ उम्र का आदमी होश में आ गया। अभी भी हैरान, वह किसी उत्तर के बारे में सोचने के मूड में नहीं था, वह लापरवाह नहीं हो सकता था। उसने अपनी सूक्ष्म शक्तियों को संगठित करने और कई सूक्ष्म शक्ति ढाले स्थापित करने में जल्दबाजी की। यदि ऐसा न होता कि वरुण ने बहुत अचानक काम किया होता तो दुबले पतले मध्यम आयु वर्ग के व्यक्ति ने अपने लड़ाकू पालतू जानवरों को बुला लिया होता। जब वरुण अपने लक्ष्य से लगभग दस मीटर दूर था तो उसने अपनी मुट्ठी ऊपर उठा ली। उसने दूर से दुबले पतले अधेड़ उम्र के आदमी पर मुक्का मारा। टकराना। उस मुक्के की ताकत से हवा भी फट गई। हवा में कोई भी चीज वरुण को नहीं रोक सकती। धनुषाकार हवाई धारा दब गई। Bang bang bang. दुबले पतले अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने जो कई सूक्ष्म शक्ति ढालें स्थापित की थीं, वे टूट गईं। युद्ध के पालतू योद्धाओं द्वारा लाई गई ढालें औसत नौवीं रैंक के जानवरों के हमलों को रोकने के लिए काफी मजबूत मानी जाती थीं और फिर भी वरुण का मुक्का इतना विनाशकारी था कि सभी ढालें आसानी से फट गईं। मुट्ठी की छाया आगे बढ़ी और दुबले पतले अधेड़ उम्र के आदमी पर पड़ी। नहीं! दुबला पतला अधेड़ उम्र का आदमी अंदर डर से चिल्लाया। उसके कपड़ों पर सुनहरे रंग की एक परत उभर आई। सुनहरा रंग एक ढाल में बदल गया जो उसके पास एक कीमती कलाकृति थी। ढाल चमकती हुई उसके सिर के ऊपर तैर रही थी। बूम! मुक्का ढाल पर लगा। जैसे ही सुनहरी रोशनी गायब हुई, एक चटकने की आवाज सुनाई दी। उसी समय दुबले पतले अधेड़ उम्र के आदमी के कपड़े बिखर गए और धातु के कई टुकड़े बेतरतीब ढंग से उड़ गए। कीमती कलाकृतियां छिन्न भिन्न हो गई थीं। अब कोई भी कीमती कलाकृतियां दुबले पतले अधेड़ उम्र के आदमी को मुक्के से नहीं बचा सकती। पफ! खून बह निकला। दुबला पतला अधेड़ उम्र का आदमी जरा भी हिल नहीं पा रहा था क्योंकि वह उस मुक्के को देख रहा था जो उस पर पड़ने वाला था। उसका सिर फट गया और शरीर का ऊपरी हिस्सा फट गया, केवल एक जोड़ी पैर जमीन पर गिर गए। एक सन्नाटा छा गया। सभी दर्शक मौके पर जमे रहे। एक शीर्षकयुक्त युद्ध पालतू योद्धा को वरुण ने एक मुक्के से मार डाला। यहाँ तक कि उसके शरीर के भी टुकड़े टुकड़े हो गए। कौन है ये युवक? वू तियानमिन ने पैरों और जमीन पर खून के धब्बों को देखा। उसे लगा कि उसने सोचने की क्षमता खो दी है। वह और उस दुबले पतले मध्यम आयु वर्ग के व्यक्ति के बीच वर्षों से झगड़ा चल रहा था और वह अपने प्रतिद्वंद्वी की ताकत से अच्छी तरह वाकिफ था। वह दुबला पतला मध्यम आयु वर्ग का व्यक्ति शीर्षक रैंक के निचले स्तर पर था, लेकिन वह वर्षों से एक शीर्षक वाला पालतू योद्धा था। दुबले पतले अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने जो बेशकीमती कलाकृति पहनी हुई थी वह काफी पेचीदा चीज थी। वू तियानमिन को विश्वास नहीं हो रहा था कि उसके पुराने दुश्मन को वरुण सार्वजनिक रूप से एक मुक्के से मार सकता है।
जैसा कि वरुण ने बताया था, एक मुक्का और सब कुछ पानी पानी हो जाता। निसंदेह ऐसा होगा उस आदमी के मरने के बाद। हवा में वरुण वापस लायन ईगल की सीटों पर मंडरा रहा था। उसने जमीन पर पड़े अवशेषों को उदासीनता से देखा, उसे न तो पछतावा हुआ और न ही दुहक। दुबले पतले अधेड़ ने गुप्त रूप से लायन ईगल को उकसाया था। क्रोधित शेर ईगल किसी और को भी काट कर मार सकता था। स्वाभाविक रूप से जब दुबला पतला अधेड़ उम्र का आदमी उसे मारने की कोशिश करने वाला पहला व्यक्ति था तो वरुण दया नहीं दिखाएगा। आखिरकार वरुण ने कुछ दया तो दिखाई। उन्होंने ओझा की मुट्ठी का प्रयोग नहीं किया, नहीं तो दोनों पैर भी नष्ट हो जाते। चलो चलें, वरुण ने लायन ईगल की गर्दन पर बैठे आदमी से कहा और खाली सीट पर बैठ गया। अधेड़ उम्र का सवार आठवीं श्रेणी का मास्टर बैटल पालतू योद्धा था, लेकिन वह गूंगा हो गया था। वरुण ऐसे कैसे बात कर सकते थे जैसे कुछ हुआ ही न हो। वह आदमी कांप उठा। वरुण ने एक मुक्के से एक पालतू योद्धा को मार डाला था और फिर भी वह इतनी लापरवाही से काम करने में सक्षम था। यह युवक कौन है? तुम्हें किसने कहा कि तुम जा सकते हो? जमीन पर खड़ा एक शख्स जोर से चिल्लाया। युवक ने सरेआम एक शख्स की हत्या कर दी थी। उसे ऐसा क्यों लगा कि वह बिना कोई परिणाम भुगते वहां से जा सकता है? वरुण ने उस व्यक्ति की ओर देखा जो शीर्षक रैंक पर ही था। वह उस दुबले पतले अधेड़ उम्र के व्यक्ति के बगल में खड़ा था, इसलिए संभवतः वह उसका सहकर्मी या मित्र था। क्या तुम भी मुक्का खाना चाहते हो? वरुण ने उस आदमी से पूछा। आदमी का गुस्सा शांत हो गया। अब उसे दूसरा शब्द बोलने का साहस नहीं हुआ। वह और दुबला पतला अधेड़ उम्र का आदमी ताकत में बराबर थे। चूंकि बाद वाला मुक्के से बचने में असमर्थ था, इसलिए उसका प्रदर्शन बेहतर नहीं होगा। हालांकि अगर वे वरुण को ऐसे ही जाने देंगे तो उन्हें अपने वरिष्ठों को क्या बताना चाहिए। चूंकि किसी ने कुछ और नहीं कहा, वरुण ने शेर ईगल के मालिक की ओर रुख किया। चल दर। वह आदमी अचार में था। चूंकि जमीन पर खड़े युद्ध के पालतू योद्धा डरे हुए थे, इसलिए वह जानता था कि यह कुछ भी कहने की उसकी जगह नहीं है। उनकी जान बचाना इस वक्त सबसे अहम था। एक तरह से उसे धमकाया जा रहा था। जब उच्च अधिकारियों ने उस पर दोष मढ़ने की कोशिश की तो वह अपने लिए एक बहाना ढूंढ सका। इस पर विचार करने के बाद उस आदमी ने डरे हुए शेर ईगल को थपथपाया और उसे उड़ान भरने का आदेश दिया। पर्पल क्लाउड लायन ईगल खड़ा हो गया, कांप रहा था और घबराहट से अपने पंख फड़फड़ा रहा था। शेर ईगल ने जमीन छोड़ने के लिए बहुत प्रयास किया, जैसे कि वह अपनी पीठ पर एक पहाड़ उठा रहा हो। वरुण चला गया। जो लोग जमीन पर खड़े थे वे काफी देर तक एक शब्द भी नहीं बोल पा रहे थे। वह युवक निश्चित रूप से किसी भी औसत शीर्षक वाले युद्ध के पालतू योद्धा से अधिक मजबूत था। वह उनसे इतनी आसानी से निपट सकता था। यह संभव है कि वह शीर्षक पद के शिखर पर एक बूढ़ा व्यक्ति था, लेकिन उसने अपने युवा रूप को बनाए रखने के लिए कुछ दवा का इस्तेमाल किया था। वू तियानमिंग वापस होश में आ गया। अचानक उसे याद आया जब वह पहली बार वरुण से मिला था, जब उसने कहा था कि उसने पॉइजन क्लॉ ड्रैगन की देखभाल की थी। उस समय वू तियानमिंग ने सोचा कि युवक का मतलब था कि जानवर भाग गया है। आखिरकार उसे समझ में आया कि वह युवक उससे कह रहा था कि जानवर मारा गया है।
वो तियानमिंग डर से कांप उठा। शीर्षक पद के शिखर पर एक व्यक्ति अभी अभी उसके साथ था और उसे इसका एहसास नहीं हुआ। सौभाग्य से उसने उस सनकी को परेशान नहीं किया। नहीं तो उसके पैर ज़मीन पर होते। वो तियानमिंग ने अवशेषों पर नज़र डाली और मन ही मन एक आह भरी। उसका पुराना प्रतिद्वंद्वी कितना बदकिस्मत था। उसने जानबूझकर वरुण के लिए परेशानी खड़ी की थी, अनजाने में गलत आदमी को परेशान किया था। शेर ईगल के आकाश में गायब हो जाने के बाद आखिरकार कोई आगे बढ़ सका। एक शीर्षकयुक्त युद्ध पालतू योद्धा तुरंत चिल्लाया, वह आदमी कौन है? जाओ और उसकी जानकारी ढूंढो। पता लगाओ कि वह किस बेस शहर से है। जो योंग मर चुका है। हमें इस घटना की सूचना अपने मुख्यालय को देनी चाहिए। उसने जू योंग को एक मुक्के से मार डाला। शीर्षक रैंक के शिखर पर पुराने शैतान ऐसे ही होते हैं, है ना? बहुत भयावह। हवा में। शेर ईगल की पीठ पर वरुण चुपचाप बैठा था, जबकि बाकी चार लोग डरे हुए थे। उन्हें एक ऐसे सनकी व्यक्ति के बगल में बैठना काफ़ी असहज महसूस हो रहा था जिसने हाल ही में एक पालतू योद्धा की हत्या कर दी थी। उन्हें डर था कि कहीं अनजाने में वे इस शक्तिशाली योद्धा को परेशान न कर दें। यात्रा शांत थी, हवा की आवाज़ के अलावा या जब कोई गटक रहा हो तो कोई आवाज़ नहीं थी। वरुण ने समझाने में समय बर्बाद नहीं किया। उसने बस अपनी आँखें बंद रखीं और आराम किया। वह एक बड़े जंगल के ऊपर उड़ रहा था। कभी कभार वह कुछ जानवरों को ज़मीन पर इलाकों के लिए लड़ते हुए देख सकता था। लेकिन इस क्षेत्र ने एक अच्छा दृश्य प्रस्तुत किया। इस घुटन भरी खामोशी में आखिरकार लायन ईगल के मालिक ने हिम्मत जुटाई और पूछा, सर, आप कौन से, किस आधार शहर में जा रहे हैं? उसे डर था कि अगर उसने प्रश्न में और देरी की तो वह वरुण की मंजिल चूक जाएगा। पवित्र प्रकाश वरुण ने उत्तर दिया। लायन ईगल के मालिक को राहत मिली। उन्होंने तुरंत रास्ता बदला और सीधे होली लाइट बेस सिटी की ओर चल पड़े। जहाँ तक अन्य लोगों की बात है, वे प्रतीक्षा कर सकते थे। बिना कोई चक्कर लगाए वरुण महज आठ घंटे में होली लाइट बेस सिटी पहुँच गए। यदि ऐसा न होता कि कुछ आधार शहरों के प्रादेशिक हवाई क्षेत्र से उड़ान भरने पर उन्हें कुछ टोल शुल्क का भुगतान करना पड़ता तो यात्रा में और भी कम समय लगता। लायन ईगल्स एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन तक उड़ान भरते थे और स्टेशन आधार शहर थे। प्रत्येक आधार शहर के आसपास प्रादेशिक हवाई क्षेत्र में केवल कुछ ही जानवर होंगे। यदि वे पूरी तरह से जंगली क्षेत्रों में उड़ते तो अंततः वे उड़ने वाले जानवरों के कुछ झुंडों में पहुँच जाते। सर, ध्यान रखें, लायन ईगल के मालिक ने होली लाइट बेस सिटी की दीवार के बाहर एक पहाड़ पर वरुण से कहा। पहाड़ के पास एक सपाट मंच था, मानो किसी ने उसकी चोटी काट दी हो। उस समतल क्षेत्र को एक भव्य प्लाजा में बदल दिया गया था। Purple cloud lion eagle plaza के खुले क्षेत्रों में से एक पर उतरा। आसपास के अन्य चौराहों पर अन्य ड्रैगन या चील थे। वरुण सिंह ईगल से कूद गया। अन्य चार यात्री साथी लायन ईगल का मालिक वरुण को जाते हुए देखकर बहुत खुश हुए। उन्होंने मुस्कुराते हुए वरुण को अलविदा कहा। वरुण के ज़मीन पर कूदने के बाद दूर से कोई आया। उस व्यक्ति ने सफ़ेद वर्दी पहन रखी थी। सर, स्वागत है। कृपया इस तरफ़ से। हम निजी कारों सहित परिवहन के कई साधन प्रदान करते हैं। क्या निजी कारें तेज चलती हैं?
हाँ। फिर एक निजी कार। जल्द ही उस आदमी ने वरुण को पहाड़ के नीचे दिखाया। वहाँ कई शानदार गाड़ियाँ खड़ी थीं और यात्री सीधे शहर में प्रवेश कर सकते थे, जो एक प्रकार की द्वारपाल सेवा थी। वरुण ने एक को चुना और बिल का भुगतान किया, जो दस हज़ार सूक्ष्म सिक्के थे। सौभाग्य से उनके पास धन की कमी नहीं थी। इसके अलावा, वह बहुत सारे सूक्ष्म सिक्के नहीं रखना चाहता था जिन्हें ऊर्जा बिंदुओं में परिवर्तित नहीं किया जा सके। यदि उसे अधिक धन की आवश्यकता होती तो वह कुछ कीमती कलाकृतियाँ बेच सकता था और वह आसानी से करोड़ों कमा सकता था। एक घंटे बाद, Varun holy light base city के आवासीय ज़िले में पहुँचे। यह आधार शहर औसत आधार शहरों से तीन गुना बड़ा था। बाहरी दीवारें एक हज़ार मीटर तक ऊँची थीं और अधिकांश नौवीं श्रेणी के जानवरों से निवासियों की रक्षा करने में सक्षम थीं। यहाँ तक कि एक जानवर राजा को भी इसमें घुसने का प्रयास करने में कठिनाई होगी। आधार शहर में आवासीय जिले, प्रशासनिक जिले और पवित्र प्रकाश जिले थे। सभी जिलों में से पवित्र प्रकाश जिला आधार शहर के केंद्र में था, यहीं पर ट्रेनर एसोसिएशन का मुख्यालय स्थित था। आवासीय जिला सबसे बाहरी क्षेत्र में था। चूँकि वरुण स्थानीय नहीं था, इसलिए ड्राइवर उसे केवल आवासीय जिले तक ही ले जा सकता था। वरुण कार से बाहर निकला और इधर उधर देखा। हालाँकि आवासीय जिला बेस सिटी की सीमा के करीब था, फिर भी इमारतें काफी शानदार थीं। जगह जगह ऊँची ऊँची इमारतें और बड़ी बड़ी हवेलियाँ बनाई गईं। कुछ इमारतें अनोखी थीं। कई इमारतों को बाहर की ओर युद्ध के पालतू जानवरों की पेंटिंग से सजाया गया था। कुछ इमारतों को युद्ध के पालतू जानवर के आकार में भी बनाया गया था। उदाहरण के लिए, जमीन पर पड़ा एक ड्रैगन। सड़क पर कई पैदल यात्रियों के साथ कुछ प्यारे और छोटे पालतू जानवर भी थे। वरुण सड़क पर चित्रित कई अलग अलग युद्ध पालतू जानवरों की छवियाँ भी देख सकते थे, जिनमें दानव परिवार या तत्व परिवार के युद्ध पालतू जानवर भी शामिल थे। पूरा शहर सूक्ष्म पालतू जानवरों की दुनिया थी। वरुण का मानना था कि किसी की रुचि के पोषण में पर्यावरण बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि शहर में हर साल कई मास्टर बैटल पालतू योद्धाओं का जन्म हो सकता है। यह समझ में आता था। जल्दी करो। मैंने सुना है कि ट्रेनर की प्रतियोगिता शुरू हो चुकी है। जल्दी करो, कई लड़के लड़कियाँ वरुण के पास से दौड़े। वरुण को समझ नहीं आया। प्रशिक्षक की प्रतियोगिता। प्रशिक्षक किसमें प्रतिस्पर्धा करेंगे? प्रशिक्षकों के बारे में वरुण की धारणा यह थी कि प्रभाव प्रस्तुत करने से पहले उन सभी को पालतू जानवरों को कुछ समय के लिए प्रशिक्षित करना होगा, शायद कुछ दिन या महीने भी। प्रतियोगिता कितनी उबाऊ होगी? जिज्ञासा से प्रेरित होकर वरुण लड़के और लड़कियों के पीछे गया। जल्द ही वरुण एक मध्यम आकार के स्टेडियम में पहुँचे। लड़के लड़कियाँ पहले ही अंदर जा चुके थे। वरुण अंदर जाने के लिए तैयार था। सर, कृपया हमें अपना निमंत्रण या अपनी ट्रेनर आईडी दिखाएँ, दरवाजे पर मौजूद दो गार्डों ने वरुण को रोका। वरुण को अचानक याद आया कि लड़के लड़कियों ने गार्ड को कुछ दिया है। ठीक है।
मेरे पास वे नहीं हैं, वरुण ने जवाब दिया। गार्ड आश्चर्यचकित थे। उनमें से एक ने कहा, ट्रेनर आईडी भी नहीं। यहाँ तक कि प्रारंभिक स्तर की एक आईडी भी ठीक रहेगी। वरुण कभी भी लोंगजियांग बेस सिटी के ट्रेनर एसोसिएशन में नहीं गए थे और उन्होंने कभी भी अपने लिए ऐसी आईडी प्राप्त नहीं की थी। उसकी मां के पास एक था। वह वही थी जो पहले स्टोर चलाती थी और आखिरकार एक पेशेवर प्रशिक्षक थी, हालांकि उच्च स्तर की नहीं थी। मैंने इसके लिए कभी आवेदन नहीं किया है। क्या मैं टिकट खरीद सकता हूं? वरुण ने पूछा। दोनों गार्डों ने सिर हिलाया। नहीं, केवल आईडी। आप जा सकते हैं और एक प्राप्त कर सकते हैं, फिर आप वापस आ सकते हैं। वरुण को कभी यह ख्याल ही नहीं आया कि पैसा यहां काम नहीं आ सकता। कोई अन्य विकल्प न होने पर वरुण पीछे मुड़ा और जाने के लिए तैयार हो गया। क्या आप जाकर मैच देखना चाहते हैं? मैं तुम्हें अंदर ले जा सकता हूं। उसने एक सुखद आवाज सुनी। दो लड़कियां उसके पास आ रही थीं। वे दोनों बीस वर्ष के थे। लड़कियों में से एक ने पोनीटेल, जीन्स और सफेद टी शर्ट पहन रखी थी, जबकि दूसरी ने अपने बाल खुले किए हुए थे और कुछ और स्टाइलिश पहना हुआ था, एक बैंगनी पोशाक और ऊंची एड़ी। रोंगरोंग, तुम क्या कर रहे हो? हम उसे नहीं जानते। दूसरी लड़की ने अपनी सहेली को रोकने की कोशिश की। कोई बात नहीं, वह जाना चाहता है और मेरे पास एक अतिरिक्त टिकट है। हम उसे अपने साथ ले जा सकते हैं। पोनीटेल वाली लड़की ने मीठी मुस्कान बिखेरी। बैंगनी रंग की पोशाक में लड़की ने अपने दोस्त पर नाराजगी भरी नजर डाली और फिर वरुण की ओर देखा, केवल यह देखने के लिए कि वह काफी अच्छा, सुंदर और जोश से भरा हुआ लग रहा था। अचानक बैंगनी पोशाक वाली लड़की को अब अपने दोस्त के फैसले से कोई समस्या नहीं थी। बहुत बहुत धन्यवाद, वरुण ने दयालु लड़कियों को धन्यवाद दिया। हु रोंगरोंग मुस्कुराया। उसने अपनी जीन्स से अपना पॉकेट पर्स निकाला और एक आईडी पकड़ ली जो बैंकिंग कार्ड के आकार की थी। क्या मैं उसे अपने साथ ले जा सकता हूं? उसने गार्ड से पूछा। गार्ड ने आईडी पर नजर डाली और लड़की की तरफ देखा। मिस, आप छठी रैंक के मध्यवर्ती स्थान पर एक प्रशिक्षक हैं। बेशक आप उसे अपने साथ ले जा सकते हैं। वरुण इस बात से हैरान थे कि जो लड़की उनकी उम्र की लग रही थी वह एक अनुभवी ट्रेनर थी। उच्च पद पर बैठे लोग उन्नत प्रशिक्षक थे। युद्ध के पालतू योद्धाओं की तरह प्रशिक्षकों के पास नौ अलग अलग रैंक थे। प्रशिक्षकों के लिए प्रक्रिया युद्ध के पालतू योद्धाओं से भी अधिक कठिन थी। सैद्धांतिक रूप से कहें तो एक ही रैंक पर प्रशिक्षकों को युद्ध के पालतू योद्धाओं की तुलना में अधिक महत्व दिया जाएगा। कृपया इस तरफ से। गार्ड किनारे पर चले गए और उन्हें सम्मानपूर्वक अंदर बुलाया। हु रोंगरोंग ने अपनी आईडी वापस ले ली और अपना पर्स वापस अपनी जेब में रख लिया। मैं देख रहा हूं कि आप दूसरे बेस शहर से हैं। क्या मैं सही हूं? वरुण ने सिर हिलाया। हाँ, मैं आज ही होली लाइट बेस सिटी पहुंचा हूं। क्या आप यहां प्रशिक्षक सभा के लिए हैं? बैंगनी रंग की पोशाक में लड़की ने दिलचस्पी से वरुण का आकार लिया। प्रशिक्षक सभा, वरुण ने वही शब्द दोहराए। तुम्हें यह नहीं मालूम? दोनों लड़कियां स्तब्ध रह गईं। इतने भव्य आयोजन का नाम वरुण ने क्यों नहीं सुना? वरुण को एहसास हुआ कि शायद उन्होंने गलत सवाल पूछ लिया है।
मैं यहाँ व्यापार के लिए आया हूँ। मैंने सुना है कि वहाँ एक मैच चल रहा है और मैं वहाँ जाकर देखना चाहता था। ठीक है। बैंगनी पोशाक वाली लड़की ने सिर हिलाया। यह प्रशिक्षकों के लिए एक प्रतियोगिता है। क्या आप भी प्रशिक्षक हैं? यदि आप नहीं हैं तो आप मैच को समझने में सक्षम नहीं हो सकते। मैं तरह का हूँ। एक प्रकार का दोनों लड़कियाँ और भी अधिक भ्रमित थीं। आप किस रैंक पर हैं? आप अपनी आईडी के बिना क्यों आए? क्या तुमने इसे खो दिया? बैंगनी पोशाक वाली लड़की से पूछा। मैं आईडी के लिए आवेदन करने में बहुत व्यस्त हूँ। वरुण को समझ नहीं आ रहा था कि क्या कहे। मुझे लगता है कि मैं एक प्राथमिक प्रशिक्षक हूँ। वह परीक्षा देने के लिए ट्रेनर्स एसोसिएशन में कभी नहीं गया था। उसने सोचा कि सिस्टम के आकलन के अनुसार वह प्राथमिक स्तर पर था। तो प्राथमिक स्तर। बैंगनी पोशाक में लड़की ने वरुण की ओर एक और नजर डाली। स्पष्ट रूप से उसमें उसकी दिलचस्पी कम थी। वह उससे भी कम कहती थी। दूसरी ओर हू रोंगरोंग सांत्वना दे रहा था। तुम अभी बहुत छोटे हो, प्राथमिक स्तर पर होना ही काफी अच्छा है। वरुण अवाक रह गया। यह पहली बार था कि कोई उससे ऐसे बात करेगा जैसे वह समूह का जूनियर हो। लड़की बूढ़ी तो नहीं थी, लेकिन उसकी बातें परिपक्व थीं। वरुण ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। वे तीनों अंदर चले गए। बातचीत से वरुण को लड़कियों के नाम पता चल गए। पोनीटेल पहने हुए लड़की का नाम हू रोंगरोंग था और बैंगनी रंग की पोशाक में दूसरी लड़की का नाम कोंग लिंगलिंग था। वे दोनों एक प्रसिद्ध अकादमी के प्रशिक्षक और छात्र थे। वरुण ने ट्रेनर्स असेंबली के बारे में पूछा। Holy light base city trainers assembly की मेजबानी कर रहा था जो हर तीन साल में होती थी। यह आयोजन युद्ध के पालतू योद्धाओं के लिए एलीट लीग की तरह था। एक भव्य आयोजन अन्य सभी बेस शहरों से प्रशिक्षक होली लाइट बेस सिटी में एकत्रित होंगे। वे चैंपियनशिप जीतने के लिए एक दूसरे के खिलाफ प्रतिस्पर्धा करेंगे। विजेता को ट्रेनर्स एसोसिएशन के मुख्यालय में शामिल होने का मौका मिलेगा। प्रशिक्षकों की सभा अभी प्रारंभिक चरण में थी और आधिकारिक खेल अभी शुरू नहीं हुए थे। इस स्टेडियम में मैच स्वायत्त रूप से आयोजित किए गए थे। होली लाइट बेस सिटी में इस तरह के बहुत सारे जमीनी स्तर के मैच हुए, जो बेस सिटी की विशेषताओं में से एक था। वे तीनों गलियारे में चले गए। इसके तुरंत बाद वरुण को कुछ तेज जयकारे और चिल्लाने की आवाजें सुनाई देने लगीं। गलियारे के अंत में एक मंच था जिसके चारों ओर सीटें थीं। वहां पहले से ही एक हजार से अधिक लोग मौजूद रहे होंगे। मंच पर युद्ध के पालतू जानवरों के साथ दो लोग थे जो एलिट लीग की तरह दिखते थे। अंतर यह था कि मंच बरकरार था। दोनों ने एक दूसरे की ओर नहीं देखा, उन्होंने अपने सामने युद्ध के पालतू जानवरों पर ध्यान केंद्रित किया। हमें एक बेहतर स्थान ढूंढने की जरूरत है, कोंग लिंगलिंग ने चारों ओर देखते हुए कहा। उसकी खुशी के लिए उसने अचानक कुछ देखा। उसने तुरंत हू रोंगरोंग से कहा, रोंगरोंग देखो, सीनियर जियो वहां है। चल दर। हू रोंगरोंग झिझक रही थी जब कोंग लिंगलिंग ने पहले ही उसका हाथ पकड़ लिया था और उसे दूर खींच रही थी। तीन युवक एक विस्तृत दृश्य वाले क्षेत्र में बैठे हुए मैच देख रहे थे। ब्रशकट वाले एक युवक ने अचानक ताली बजाई और उत्साह में चिल्लाया, यह नीचे जा रहा है।
भाई जियो, मुझे लगता है फेंग यिलियांग जीतने वाला है। उसके बगल में नीली शर्ट और डिजाइनर घड़ी पहने एक अच्छा दिखने वाला युवक बैठा था। फीकी मुस्कान लाते हुए युवक ने कहा, फेंग का वश में करने का कौशल छठे स्थान पर है और हमारे वर्ष के शीर्ष पांच छात्रों में से एक है। पांचवीं श्रेणी के इस शॉर्ट विंग टाइगर को, जो विशेष रूप से हिंसक नहीं है, वश में करने में दस मिनट से अधिक का समय नहीं लगना चाहिए। ब्रशकट वाले युवक ने मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। भाई जियो, अपने पागल मानकों के अनुसार निर्णय मत लो। यह छोटे पंखों वाला बाघ हिंसक नहीं है। याद रखें कि इसे स्कूल में कभी न कहें। अन्य छात्र नाराज हो जाएंगे। मुझे नहीं लगता कि पांचवीं श्रेणी के वश में करने के कौशल से बाघ को वश में किया जा सकता था। अगर मैं वहां मंच पर होता तो शायद असफल हो जाता। नीली शर्ट वाले युवक ने सिर हिलाया। तभी उसे एक सुखद आवाज सुनाई दी, वरिष्ठ जियो। तीनों लड़के घूमे और उनकी आंखों में दो खूबसूरत लड़कियों की नजर पड़ी। जियो फेंगक्सू उन्हें पहचानने से पहले एक सेकंड के लिए आश्चर्यचकित रह गया। ग्रेड दो से कोंग लिंगलिंग और हू रोंगरोंग। हाँ, कोंग लिंगलिंग खुश थी क्योंकि जियो फेंगक्सू को उसका नाम पता था। वह अकादमी में स्टार छात्र थे। यह आश्चर्य की बात थी कि वह उन्हें याद रखेगा। आपसे मिलकर अच्छा लगा, वू रोंगरोंग ने सम्मान के साथ उसका स्वागत किया। आप दोनों को यहां देखकर बहुत खुशी हुई। स्वागत। ब्रशकट वाला युवक और दूसरा छोटा युवक होश में आ गए। उन्होंने सहर्ष लड़कियों को बैठने के लिए आमंत्रित किया। तभी तीनों युवकों की नजर वरुण पर पड़ी जो दोनों लड़कियों के पीछे खड़ा था। और यह तुम्हारा सहपाठी है? कोंग लिंगलिंग ने अपना सिर हिलाया। वह हमारी अकादमी से नहीं है। हू रोंगरोंग इतने दयालु थे कि उन्होंने उन्हें हमारे साथ शामिल होने के लिए आमंत्रित किया। ब्रशकट वाले युवक ने हू रोंगरोंग से पूछा, तुम्हारा दोस्त? इससे पहले कि हू रोंगरोंग जवाब दे पाता, कोंग लिंगलिंग ने उसे पीट दिया। वह दूसरे बेस शहर से एक प्राथमिक प्रशिक्षक है, बस अपने दिमाग को व्यापक बनाने के लिए आ रहा है। उनके पास कोई निमंत्रण नहीं था, इसलिए रोंगरोंग उन्हें हमारे साथ अंदर ले गए। नवयुवक समझ गए। उन्होंने वरुण से दोबारा बात किए बिना लड़कियों को फिर से बैठने के लिए आमंत्रित किया। बहुत खूब। अचानक भीड़ खुशी से झूम उठी। सभी ने अपना ध्यान मंच पर केंद्रित कर दिया। जज ने मंच पर कदम रखा। उन्होंने दो दावेदारों में से एक की ओर अपने हाथ में लाल झंडा दिखाया और घोषणा की, विजेता फेंग यिलियांग। दर्शक जोर जोर से चिल्लाने लगे। कोंग लिंगलिंग ने आश्चर्य से पूछा, क्या वह सीनियर फेंग वहां मंच पर है? हू रोंगरोंग को भी इसकी उम्मीद नहीं थी। वह पहले से ही मंच पर खड़े व्यक्ति को देख सकती थी। सच है, यह उनकी अकादमी से फेंग यिलियांग था, कोई ऐसा व्यक्ति नहीं जिसका नाम समान हो। यह तो बस एक खेल है, एक दिलचस्प खेल, ब्रशकट वाले युवक ने कहा। प्रशिक्षकों की सभा शुरू होने वाली है। वह मंच से परिचित होने और अभ्यास करने के लिए यहां आए हैं। सीनियर जियो, आप भाग नहीं ले रहे हैं? कोंग लिंगलिंग ने अपनी आंखों में उत्साही प्रशंसा के साथ जियो फेंगक्सू से पूछा। जियो फेंगशु मुस्कुराया। मुझे अभी तक साइन अप करने का समय नहीं मिला है। ब्रशकट वाला युवक हंसा। कोंग, यह अच्छा प्रश्न नहीं है।
हमारा भाई जो अगर मैचों में हिस्सा लेगा तो वह दूसरों को धमकाएगा ही। कोंग लिंगलिंग ने अपना मुंह ढक लिया और हंसने लगी। जियो फेंगक्सू ने ब्रशकट वाले युवक की ओर घूरकर देखा और जबरदस्ती मुस्कुरा दी। वरुण ने अपने लिए एक सीट ढूंढ ली। नजारा काफी अच्छा था। उसे पूरा मंच साफ नजर आ रहा था। हालांकि इससे पहले कि वह समझ पाता कि क्या हो रहा है, प्रतियोगिता समाप्त हो चुकी थी और एक पक्ष जीत चुका था। वह काफी भ्रमित था। वो रोंगरोंग पास ही बैठा था। उसकी उलझन को देखते हुए वो रोंगरोंग ने फुसफुसाकर कहा, वे वश में करने के कौशल में प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं। मंच पर लड़ाई के दो पालतू जानवर जंगली हैं और उनका अभी तक किसी के साथ कोई अनुबंध नहीं है। दोनों में से जो कोई भी पहले युद्ध के पालतू जानवर को वश में कर सकता है, फिर युद्ध के पालतू जानवर से मांस उठवा सकता है और उसे थूके बिना अपने मुंह में रख सकता है, वह विजेता होता है। उनके स्पष्टीकरण से वरुण का भ्रम दूर हो गया। उसने देखा कि युद्ध के पालतू जानवरों के सामने ताजे मांस का एक टुकड़ा रखा हुआ था। मैं देख रहा हूं, वरुण ने कहा। हालांकि उनका एक और सवाल था, क्या वश में करने का कौशल प्रशिक्षकों के लिए आवश्यक है? हुरोंगरोंग ने अजीब नजरों से उसे देखा। बिल्कुल। क्या तुमने वश में करने का कौशल नहीं सीखा? यहां तक कि एक प्राथमिक प्रशिक्षक को भी। एक ए। उसने अपनी बात पूरी नहीं की, लेकिन उसने खुद को पूरी तरह से स्पष्ट कर दिया था। वरुण थोड़ा शर्मिंदा हुए। दरअसल उन्होंने कोई पालतू पशु प्रशिक्षक प्रशिक्षण नहीं लिया था। उन्होंने सोचा कि प्रशिक्षकों को केवल पालतू जानवरों को कुछ कौशल सीखने या उन्हें मजबूत बनाने के लिए प्रशिक्षित करने की आवश्यकता है। कुछ युद्ध पालतू जानवर हिंसक होने के लिए पैदा होते हैं और जब वे अपने मालिकों द्वारा नियंत्रित नहीं होते हैं तो वे अपना यह पक्ष दिखाएंगे। वश में करने के कौशल के बिना लोगों को अपने पालतू जानवरों के हिंसक पक्ष को नियंत्रित करने के लिए कुछ औषधि का उपयोग करने की आवश्यकता होगी, लेकिन औषधि के दुष्प्रभाव होते हैं। इसलिए किसी भी योग्य प्रशिक्षक के लिए वश में करने का कौशल आवश्यक है। पुरोंगरोन ने वरुण को गंभीरता से समझाया। वरुण बता सकते हैं कि वह वास्तव में युद्ध के पालतू जानवरों को बहुत महत्व देती है। उसने उसकी ओर सिर हिलाया। कोंग लिंगलिंग ने बातचीत सुनी। उसने कुछ सोचा। तो क्या प्रशिक्षकों को अन्य बुनियादी शहरों में वे बुनियादी कौशल सीखने की जरूरत नहीं है? मैंने सुना है कि कुछ बुनियादी शहरों में प्रशिक्षक एक या दो विषयों पर बहुत आगे बढ़ जाते हैं और उन्हें योग्य प्रशिक्षक नहीं माना जा सकता है। कोंग लिंगलिंग ने अवमानना के साथ कहा। पूरोंगरॉन ने भौहें चढ़ा दी। उसने एक नजर वरुण पर डाली लेकिन बोली कुछ नहीं। सीमित संसाधनों वाले कुछ आधार शहरों में आमतौर पर ऐसा होता था कि प्रशिक्षक केवल कौशल सेट का एक हिस्सा ही सीख सकते थे। हुरोंगरों को इसकी जानकारी थी, लेकिन वह इस तरह की प्रथा को स्वीकार नहीं करता था। वाह! अचानक एक व्यक्ति मंच से उतरकर उनके सामने आ गया। यह एक युवा व्यक्ति था जो अभी अभी जीता था। रोंग रोंग। हुरोंगरों को देखते ही युवक की आंखें चमक उठीं। सीधे हुरोंगरों की ओर जाने से पहले उसने जियो फेंगक्सू और अन्य लोगों का अभिवादन भी नहीं किया। तुम यहाँ क्यों हो? उसने खुशी से भरकर पूछा। हुरोंगरोन संबोधन के इस अंतरंग रूप को सुनकर खुश नहीं थे। सीनियर फेंग, मैं यहाँ खेल देखने के लिए आई हूँ, उसने भौहें चढ़ाते हुए कहा। क्या ऐसा है?
क्या तुमने देखा? मैं अभी जीत गया। फेंग यिलियांग कान से कान तक मुस्कुराया। जीत ने उसे पहले से ही अच्छे मूड में डाल दिया था। जिस लड़की को वह पसंद करता था उसे वहां बैठे देखकर उसे पहले से कहीं ज्यादा अच्छा महसूस हुआ। पूरोंगरोंग ने जबरदस्ती मुस्कुराहट पैदा की। वह थोड़ा पीछे हट गई और बोली, बधाई हो सीनियर फेंग। फेंग यिलियांग मुस्कुराए। वह उसके बगल में बैठे वरुण की ओर मुड़ा और पूछा, रोंगरोंग, क्या वह आपका दोस्त है? तभी उन्होंने हुरोंगरोंग को स्टेज से वरुण से बात करते देखा था। इसलिए फेंग यिलियांग वरुण के वहां होने से खुश नहीं थे। वरुण ने फेंग यिलियांग की आंखों में शत्रुता देखी। वह रोमांटिक तरीके से हुरोंगरों में दिलचस्पी नहीं रखता था, बस आभारी था। यह जानते हुए कि फेंग यिलियांग का दिल हुरोंगरों पर था, कोंग लिंगलिंग ने अपने दोस्त को समझाने के लिए जल्दबाजी की, सीनियर फेंग, यह एक गलतफहमी है। हम उससे दरवाजे पर मिले और वह खेल देखना चाहता था, इसलिए रोंगरोंग ने उसे अंदर आमंत्रित किया। यह बताता है। फेंग यिलियांग ने वरुण की ओर अपनी आंखें घुमाईं। अगर तुम अजनबी हो तो यहां क्यों बैठे हो? दूर जाने का अभद्र संकेत देना। वरुण आश्चर्यचकित था। उसने आंखें मूंद लीं। मैं तुम्हें मुझसे माफी मांगने का मौका दूंगा क्योंकि तुम सभी एक ही अकादमी में साथी छात्र हो। क्या? फेंग यिलियांग खड़े हुए और नीचे वरुण की ओर देखा। आपने अभी अभी क्या कहा? वह बात मुझसे दोबारा कहो। वो रोंगरोंग पीला पड़ गया। आप क्या कर रहे हो? उसने तुम्हारे साथ कुछ नहीं किया, उसने फेंग यिलियांग को डांटा। जो फेंगक्सू ने भी तर्क को तोड़ने की कोशिश की। फेंग, बैठ जाओ। ब्रशकट वाला युवक और छोटा युवक फेंग यिलियांग की आस्तीन पकड़ने के लिए दौड़ पड़े। ब्रशकट वाले युवक ने अपना दूसरा हाथ वरुण की ओर लहराया। भाई, जल्दी करो और जाओ। हम उसे ज्यादा देर तक नहीं रोक सकते। कोंग लिंगलिंग ने कभी नहीं सोचा था कि वे किसी बहस में पड़ जाएंगे। अब जाओ। सीनियर फेंग छठी रैंक के प्रशिक्षक हैं। आप उसे हरा नहीं सकते, उसने वरुण को समझाया। वरुण बैठे रहे, लेकिन उन्होंने अपना चेहरा लंबा खींच लिया। अब जब आपने अपना मौका खो दिया है तो आगे क्या होने वाला है, इसके लिए दोष न दें। इतना कहकर वरुण उठ खड़ा हुआ। क्या? क्या तुम्हें लगता है कि तुम मुझसे लड़ सकते हो? फेंग यिलियांग उपहास करने के अलावा कुछ नहीं कर सका। पाह! व्यंग्य बंद हो गया। एक तमाचा उसके चेहरे पर पड़ा, फिर पहले सिर और दूसरे पर शरीर। फेंग यिलियांग उसके बगल वाली सीट पर गिर गया। आसपास के लोग आश्चर्यचकित रह गए। उनमें से किसी ने भी यह अनुमान नहीं लगाया था कि वरुण वास्तव में एक्शन का सहारा लेंगे। इसके अलावा वरुण ने यह इतनी जल्दी किया कि उनमें से किसी को भी इसकी भनक नहीं लगी। जियो फेंगशु का चेहरा धुंधला हो गया। उसने स्पष्ट रूप से क्रोधित होकर वरुण की ओर देखा। आपको क्या लगता है कि आप क्या कर रहे हैं? कोंग लिंगलिंग चिल्लाए बिना नहीं रह सकी। मैं और अधिक कर सकता था, वरुण ने उदासीनता से कहा। जियो फेंगशु ने अपनी नजरें वरुण पर रखीं और उसने पूछा, क्या आप एक उन्नत युद्ध योद्धा हैं? क्या आप होली लाइट बेस सिटी में हेवनली ड्रैगन अकादमी के एक प्रशिक्षक पर हमला करने के परिणामों को जानते हैं?
उन्नत लड़ाई पालतू योद्धा। कोंग लिंगलिंग और हू रोंगरोंग ने आश्चर्य से वरुण को देखा। वरुण जवान लग रहे थे। क्या वह ईमानदारी से सातवीं रैंक का एक पसंदीदा योद्धा था? हू रोंगरोंग ने भ्रमित रूप धारण किया। तभी वरुण इतना तेज था कि उसने देखा ही नहीं कि उसने फेंग यिलियांग को कैसे थप्पड़ मार दिया। जब वह एक प्रशिक्षक थी तो उसे सूक्ष्म शक्तियों की भी आवश्यकता थी और वह पांचवीं रैंक पर थी। वह जानती थी कि जियो फेंगक्सू छठी रैंक पर था, जो हेवनली ड्रैगन अकादमी में तीसरी कक्षा के सभी छात्रों में सबसे शक्तिशाली था। जियो फेंगक्सू ने यह कटौती अपनी रैंक के आधार पर की होगी। अच्छी आंखें। वरुण ने इससे इनकार नहीं किया। हास्यास्पद। ब्रशकट वाला युवक वरुण की बेरुखी से नाराज था। कहें कि आप एक उन्नत युद्ध योद्धा हैं तो क्या हुआ? जब उन्नत युद्ध के पालतू योद्धाओं को हमसे कुछ मदद चाहिए तो उन्हें हमारे साथ आराम करने के लिए एक पंक्ति में खड़ा होना होगा। अब घुटने टेकें और माफी मांगें और हम इससे आगे बढ़ सकते हैं। अन्यथा आप बाहरी दुनिया को दोबारा नहीं देख पाएंगे। तो क्या हुआ? वरुण ने आंखें मूंद लीं। प्रशिक्षक केवल युद्ध के पालतू योद्धाओं की सेवा करते हैं। युद्ध के पालतू योद्धाओं के बिना आप प्रशिक्षक क्या कर सकते हैं? जब जानवर हमारे शहरों पर आक्रमण करते हैं तो क्या लोग प्रशिक्षकों पर भरोसा करते हैं? यदि मैं इसी क्षण तुम्हारी जान लेना चाहूं तो क्या तुम्हें लगता है कि तुम जीवित रह पाओगे? ब्रशकट वाला युवक चिल्लाया, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? मैं हिम्मत करता हूं। वरुण की आंखों में शीतलता की चमक उभर आई। उसने एक कदम आगे बढ़ाया। जियो फेंगजियाओ चौंका। यह युवक कितना लापरवाह था। वह झांसा नहीं दे रहा था। एक प्रशिक्षक जो किसी भी पालतू योद्धा से लड़ाई लड़ता था, वह एक चट्टान से टकराने वाले अंडे की तरह था। उन्नत लड़ाई वाले पालतू योद्धाओं से लड़ने की तो बात ही छोड़ दें। यहां तक कि जियो फेंगक्सू भी उस युवक को नहीं हरा सकता था। भाई, शांत हो जाओ। एक बुद्धिमान व्यक्ति जानता है कि कब पीछे हटना है। जियो फेंगक्सू ने तुरंत नरम स्वर अपनाया। इस बीच वह आगे बढ़ा और कई ढाले बनाने के लिए अपनी सूक्ष्म शक्तियों का प्रयोग किया। धमाका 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 धमाका। वरुण ने युवक को ब्रश कट मारने के लिए एक हाथ उठाया। उसका हाथ हीरे के आकार की ढालों पर पड़ा। चटकने की आवाज आती रही। वे ढालें मजबूत थीं और फिर भी उनमें से कोई भी वरुण को रत्ती भर भी धीमा करने में सक्षम नहीं थी। जियो फेंगशु अवाक रह गया। वह अपने गुप्त कौशल की बदौलत सूक्ष्म ढाले बना सकता था जो आम सातवीं श्रेणी के जानवरों के हमलों का सामना कर सकती थीं। लेकिन वरुण ने एक ही पल में उन सभी को क्रैक कर लिया था। वाह! जियो फेंगशु के कॉलर से एक जेड पेंडेंट उड़ गया। जैसे ही इससे हल्की हरी चमक निकली, जेड पेंडेंट एक गोल ढाल में बदल गया। टकराना। जैसे ही गोल ढाल ने आकार लिया, वरुण का हाथ उस पर आ गया। ढाल टूट गई। ऐसे में जेड पेंडेंट टूटकर जमीन पर गिर गया। हालांकि हरी ढाल टूट गई थी, वरुण को लगा कि उसका हाथ थोड़ा पीछे उछल गया है।
उसने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। बहुत दिलचस्प। जियो फेंगक्सू के पास एक ऐसा खजाना था जो उसके थप्पड़ को झेल सकता था। यह जियो फेंगशु डर के मारे पीला पड़ गया। जब वह जेड पेंडेंट की दरार को घूर रहा था तो वह एक शब्द भी नहीं बोल सका। वह कलाकृति इतनी मजबूत है कि उसे औसत आठवीं रैंक के मास्टर बैटल पालतू योद्धा के हमले से बचा सकती है। हालांकि वरुण ने इसे तोड़ दिया था। उसने इसे इतनी आसानी से तोड़ दिया। क्या यह युवक एक निपुण युद्ध योद्धा था? ब्रशकट वाला युवक जो जियो फेंगक्सू के पीछे खड़ा था, बहुत डरा हुआ था। पहली बार उसे उन्नत युद्ध योद्धाओं की वास्तविक ताकत का एहसास हुआ था। उनके पूरे जीवन में हमेशा उन्नत लड़ाकू योद्धा ही थे जो उन्हें मक्खन लगाने के लिए उनके दरवाजे पर गए थे। उसने कभी भी युद्ध के पालतू योद्धाओं को गंभीरता से नहीं लिया था। फिर भी तभी जो हुआ उसने उसे चौंका दिया था। अगर वरुण ने ईमानदारी से उसे मारने का इरादा किया होता तो उसके बचने का कोई रास्ता नहीं था। उन्हें हमेशा बताया गया था कि प्रशिक्षक मूल्यवान थे। फिर भी इस महत्वपूर्ण क्षण में वह जानता था कि युद्ध के पसंदीदा योद्धा अधिक हावी थे। यह आदमी पागल है। ब्रशकट वाला युवक निराश था, लेकिन वह फिर से अपनी श्रेष्ठता का प्रदर्शन करने से डर रहा था। अरे सुनो यार, ये सब बहुत बड़ी गलतफहमी है। हम इस पर बात कर सकते हैं, जो फेंगशु ने जल्दी से वरुण से कहा। भले ही जो फेंगक्सू एक अहंकारी व्यक्ति था, वह ऐसे क्रूर चरित्र से निपटने से डरता था। उनमें से किसी ने भी अंगरक्षकों या किसी अन्य प्रकार की सुरक्षा के साथ अपना घर नहीं छोड़ा था। यदि वरुण उन्हें वहीं मार देता तो उसे दंडित किया जाता, लेकिन इससे उनका जीवन वापस नहीं आ जाता। कोई भी इस पागल से उलझना नहीं चाहता था। दोनों लड़कियां घबरा गईं। उन्हें लगा कि वरुण एक सज्जन और सौम्य व्यक्ति हैं। दोनों में से किसी ने यह उम्मीद नहीं की थी कि वरुण अचानक इतना खूंखार और डरावना हो जाएगा। गलतफहमी? ऐसा कैसे? वरुण ने नकली मुस्कान के साथ जियो फेंगशु को देखा। जियो फेंगक्सु भयानक लग रहा था। मैं जियो फेंगशु हूं। मैं अपने दोस्त की ओर से माफी मांगूंगा। तुम माफी क्यों मांग रहे हो? मेरे दोस्त ने गलती की है। उसने तुम्हें नाराज कर दिया। जियो फेंगशु बता सकता था कि वरुण का इरादा उसे अपमानित करने का था, लेकिन उसे फिर भी आगे बढ़ना था। ओह, तो वह गलत था। मुझे लगा कि मैं गलत था। जब उसका उत्तर व्यंग्य से भरा हुआ था तो वरुण ने ऐसे व्यवहार किया मानो उसे अंतः जियो फेंगशु के शब्द समझ में आ गए हों। जियो फेंगक्सु और ब्रशकट वाले युवक दोनों ने वरुण के व्यंग्यात्मक शब्दों पर अपना लंबा चेहरा खींच लिया और फिर भी वे दोनों जानते थे कि यह फेंग यिलियांग ही था जिसने यह सब शुरू किया था। वे आमतौर पर जिस पर भी चाहें चिल्ला सकते थे और जो लोग उन्हें नाराज करते थे उन्हें अपनी रक्षा के लिए हार माननी पड़ती थी। हालांकि इस दिन उनकी मुलाकात एक सख्त आदमी से हुई थी। वरुण ने मुस्कुराते हुए कहा, अब जब आप जानते हैं कि आप गलत हैं तो अपने घुटनों पर बैठ जाएं और कहें कि आपको क्षमा करें। उनकी बातों ने सभी को चौंका दिया। ब्रशकट वाले युवक ने वरुण की ओर देखा। वह वही था जिसने वरुण को ये शब्द कहे थे, लेकिन फिर वरुण ने उन शब्दों को वापस उसी पर फेंक दिया था। जो फेंगशु पीला दिख रहा था। यार, मैं पहले ही कह चुका हूं कि मुझे खेद है।
हमें किसी बहस में इतनी दूर तक जाने की जरूरत नहीं है, है ना? माफी मांगते समय आपको अच्छा रवैया अपनाना चाहिए। मैं और कैसे आश्वस्त हो सकता हूं कि आप गंभीर हैं? वरुण ने अपनी मुस्कुराहट दूर कर दी। इसके अलावा आप वह नहीं थे जिसने मुझे नाराज किया था, इसलिए आपको माफी मांगने की जरूरत नहीं है। जिसने यह बात कही है उसे खड़ा होना चाहिए। एक आदमी होने के बारे में सबसे बुनियादी बात यह है कि दूसरों से वही मांग करने से पहले अपनी बात पर कायम रहना चाहिए। क्या आप ऐसा नहीं कहेंगे? जियो फेंगशु को शर्मिंदगी महसूस हुई। तुम्हें ऐसा क्यों बनना है? हम ही हैं जिन्होंने आपको आमंत्रित किया है। कोंग लिंगलिंग चिल्लाए बिना नहीं रह सकी। वह जियो फेंगशु को इतना अपमानित होते देखना स्वीकार नहीं कर सकी। उनके दिमाग में सीनियर जियो हमेशा सुरुचिपूर्ण और शांत थे। वह कभी भी इतनी अजीब स्थिति में नहीं था। उसने किया, आपने नहीं। तो तुम चुप रहो। वरुण ने कोंग लिंगलिंग पर नजर डाली। गुस्से में कोंग लिंगलिंग ने हू रोंगरोंग की बाह हिला दी। रोंगरोंग उसे देखो। कुछ झिझक के बाद हू रोंगरोंग ने वरुण से कहा, सु, यह सिर्फ एक गलतफहमी है। सीनियर जियाओ ने माफी मांगी है। कैसा रहेगा अगर हम इसे होने दें? जाना। वरुण ने उसे घूरकर देखा। मैं आपका आभारी हूं। क्या आप वाकई उनकी खातिर भीख मांगकर उस एहसान को बर्बाद करना चाहते हैं? हू रोंगरोंग को यह देखकर राहत मिली कि वरुण ने अपना लहजा नरम कर लिया है। वे सभी मेरे सहपाठी हैं। मुझे आशा है कि आप उन पर बहुत अधिक दबाव नहीं डालेंगे। सिर हिलाने से पहले वरुण ने कुछ देर तक उसकी ओर देखा। जरूर। सभी ने राहत की सांस ली। जियो फेंगक्सू को लगा कि वह आखिरकार सांस ले सकता है। तुरंत उसके हृदय में हत्या के इरादे का तीव्र ज्वार उठा। उसे पहले कभी भी सार्वजनिक रूप से अपमानित नहीं किया गया था, युद्ध के पसंदीदा योद्धा द्वारा तो छोड़ ही दें। वह अपना गुस्सा व्यक्त करने से डरता था, जिसे उसने अपने जीवन में पहले कभी अनुभव नहीं किया था। कितना अपमानजनक है। लेकिन उसके चेहरे पर गुस्सा नहीं आया, कहीं उसे दोबारा अपमानित न होना पड़े। वरुण ने जियो फेंगशु और उसके बगल में खड़े अन्य दो लोगों की ओर घूरकर देखा। बदला लेने के लिए उत्सुक हो? यह उम्मीदों के अनुरूप ही था। हालांकि चूंकि उसने हू रोंगरोंग से इसे जाने देने का वादा किया था, इसलिए वरुण ने उनके साथ कुछ नहीं करने का फैसला किया। वे तो बस कुछ प्रशिक्षक थे। चाहे उनकी शत्रुता कितनी भी प्रबल क्यों न हो, वे उसका कुछ नहीं कर सकते थे। यहां तक कि उपमहाद्वीप जिला स्तर पर भी वरुण को किसी से डर नहीं लगता था, जब तक कि महान युद्ध योद्धा सामने नहीं आते। हालांकि यदि ऐसा हुआ तो वह अपनी रक्षा कर सकता है। महासागर राज्य के औसत प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धाओं के अपने जीवन को समाप्त करने की संभावना नहीं थी। उसी समय गिरे हुए फेंग यिलियांग अंतः खड़े होने में कामयाब रहे। उसने अपना सिर हिलाकर अपना मन साफ करने की कोशिश की। थप्पड़ से वह हक्का बक्का रह गया था। उसने इधर उधर देखा, आखिरकार उसे वह आदमी नजर आया जिसने उसे थप्पड़ मारा था। चिल्लाते हुए उसकी आंखें लाल हो गईं। भाड़ में जाओ। इससे पहले कि वह अपनी मौखिक गाली गलौज खत्म कर पाता, भयभीत जियो फेंगशु ने तेज आंखों और फुर्तीले हाथों से फेंग यिलियांग का मुंह बंद कर दिया और उसे वापस खींच लिया, कहीं ऐसा न हो कि वह वरुण को फिर से क्रोधित कर दे। ब्रशकट वाले युवक और छोटे कद वाले युवक ने भी फेंग यिलियांग को रोकने के लिए जल्दबाजी की।
उन दोनों ने पहले वरुण को छोड़ने के लिए बात करने की कोशिश की थी, लेकिन वे इस समय फेंग यिलियांग को दूर भेजना चाहते थे, कहीं ऐसा न हो कि वह वरुण को फिर से क्रोधित कर दे। वरुण ने मंच की ओर घूरकर देखा। उन्हें आश्चर्य हुआ कि क्या यह मध्यांतर था या मैच पहले ही समाप्त हो चुका था। किसी भी तरह कोई भी दोबारा मंच पर नहीं आया। उसने रुचि खो दी। बिना कोई और शब्द कहे वह मुड़ा और स्टेडियम से बाहर चला गया। अंततः जो फेंगशु अपने शरीर को आराम देने में सक्षम हो गया। ओह, उसके साथ नरक में। ब्रशकट वाले युवक ने बगल की कुर्सी पर लात मार दी। जियो फेंगशु ने शांत नजर रखी, लेकिन उसकी आंखों में गुस्सा स्पष्ट था। फेंग यिलियांग उस युवक द्वारा ब्रश काटे जाने और उसके अचानक क्रोधित होने से आश्चर्यचकित रह गया। क्या क्या हुआ? अधिक कुर्सियां तोड़ने के बाद ब्रशकट वाला युवक अंततः चिल्लाया, वह गुंडा एक उन्नत युद्ध पालतू योद्धा है। धत तेरी की। तो क्या हुआ? सभी उन्नत युद्ध पालतू योद्धाओं को मुझसे इस तरह विनती करनी पड़ती है मानो वे कुत्ते हों। लेकिन उसने मुझे सिर्फ धमकी दी, शट मैं उसे मारने जा रहा हूं, उन्नत लड़ाई पालतू योद्धा। फेंग यिलियांग को इस बात पर विश्वास नहीं हो रहा था। उसने चारों ओर देखा और दूसरों के चेहरों पर भाव देखे। सच है, वे युद्ध के पालतू योद्धाओं के बारे में ज्यादा नहीं सोचते थे, लेकिन उन सभी को यह स्वीकार करना पड़ा कि युद्ध के पालतू योद्धा उन्हें आसानी से हरा सकते थे। फिर भी उनमें से किसी एक के लिए उसे इस तरह अपमानित करना असामान्य था। यह ऐसा था मानो एक करोड़पति उस ठग के खिलाफ प्रतिशोध लेने से डर रहा हो जिसने उसे पीटा था। वह कितना अपमानजनक था। किसी को बुलाओ, हम उसे इस तरह जाने नहीं दे सकते। फेंग यिलियांग चिल्लाया। थप्पड़ काफी जोरदार था, उसका गाल इस समय भी जल रहा था। कोंग लिंगलिंग और हू रोंगरोंग ने एक दूसरे की ओर देखा, दोनों लड़कों की प्रतिक्रियाओं से चौंक गए। कोंग लिंगलिंग ने कुछ नहीं कहा। वह वरुण को लेकर भी खुश नहीं थी। उसने साफ कर दिया था कि उसने कभी उस पर ध्यान ही नहीं दिया। लेकिन हू रोंगरोंग चिंतित था। वह एक अच्छा दिन था और यह सिर्फ इसलिए खराब हो गया था क्योंकि फेंग यिलियांग अपने मुंह पर नियंत्रण रखने में असमर्थ था। अगर वरुण को कुछ हो जाता तो उसे दुख होता। अगर उसे पता होता कि क्या होने वाला है तो वह वरुण को अंदर नहीं लेती। इस विचार पर हू रोंगरोंग ने फेंग यिलियांग को एक और नजर दी। उसके चिल्लाने से वह और भी अधिक घृणित लगने लगा था। दिन के अंत में उसके बिना कुछ भी नहीं होता। सीनियर जियो, हमारे पास करने के लिए अन्य काम भी हैं। फिर मिलते हैं। हू रोंगरोंग बाकी प्रतियोगिता में रुकने के मूड में नहीं था। जियो फेंगशु ने उसकी ओर सिर हिलाया। कोंग लिंगलिंग थोड़ी देर और रुकना चाहती थी, लेकिन उसे हू रोंगरोंग के साथ जाना पड़ा क्योंकि वह इस पर अड़ी हुई थी। थोड़ी देर बाद पूर्व ने अपना गुस्सा निकालना शुरू कर दिया। रोंग रोंग। फेंग यिलियांग हू रोंगरोंग से रुकने के लिए बात करना चाहता था, लेकिन उसने उससे मुंह मोड़ लिया। ब्रशकट वाले युवक ने फेंग यिलियांग से बेरहमी से कहा, मीठे स्वर में इसे छोड़ो। वह आपसे बात नहीं करना चाहती थी, क्या आप ध्यान नहीं दे रहे थे? यदि यह फेंग यिलियांग के लिए नहीं होता तो उनमें से कोई भी अपमानित नहीं होता। परिणाम को देखते हुए ब्रशकट वाला युवक फेंग यिलियांग पर क्रोधित था। फेंग यिलियांग ने युवक की ओर घूरकर देखा। इसका आपसे कोई लेना देना नहीं। वह मुझसे बात नहीं करेगी। देर सवेर वह मेरी होगी। जो फेंगशु ने भौहें चढ़ा दी। रोंगरोंग के दादाजी ट्रेनर्स एसोसिएशन में हैं।
बेहतर होगा कि आप सावधान रहें। यहाँ तक कि आपका फेंग परिवार भी उसे नाराज करने का जोखिम नहीं उठा सकता। फेंग यिलियांग यह सुनकर नाखुश थे, लेकिन उन्होंने जवाब में बात नहीं की। मैं समझता हूँ, बॉस, उसने सहमति में सिर हिलाया। चल दर, मैं यह पता लगाने के लिए परिवहन ब्यूरो जा रहा हूँ कि वह गुंडा कहाँ चला गया। जो फेंगशु दूर चला गया और किसी को बुलाया। वरुण कुछ देर सड़क पर टहला। अनोखी इमारतें उसे लगातार याद दिलाती रहती थीं कि वह घर से दूर है। जल्द ही वरुण ने एक कैब बुलाई और ड्राइवर को ट्रेनर्स एसोसिएशन के मुख्य कार्यालय तक जाने के लिए कहा। ट्रेनर्स एसोसिएशन का मुख्यालय होली लाइट डिस्ट्रिक्ट में था। वह सभी जिलों में सबसे समृद्ध जिला था, जहां एक इंच जमीन का मूल्य सोने के बराबर था। होली लाइट डिस्ट्रिक्ट के निवासी सभी प्रमुख अधिकारी और पैसे या प्रभाव वाले प्रतिष्ठित लोग थे। रास्ते में वरुण ने सड़क किनारे कई लग्जरी कारें खड़ी देखीं। कुछ लोगों ने बहुत अच्छे कपड़े पहने थे और उनके पास जो सूक्ष्म पालतू जानवर थे वे सभी दुर्लभ थे जिनकी कीमत लाखों में हो सकती थी। कार की सवारी में उन्हें लगभग डेढ़ घंटा लगा। आखिरकार वरुण ट्रेनर्स एसोसिएशन के मुख्यालय के गेट पर पहुंचे। वह गेट के बाहर की हलचल से आश्चर्यचकित होकर कार से बाहर निकला। बहुत से लोग कतार में खड़े थे, अंदर जाने का इंतजार कर रहे थे। भीड़ के सामने दर्जनों मीटर की ऊंचाई वाला शक्ति और भव्यता से भरा एक गेट था। गेट के ऊपर प्रशिक्षक संघ मुख्यालय शब्द लिखे हुए थे। प्रत्येक तरफ के स्तंभों पर सैकड़ों सूक्ष्म पालतू जानवर उकेरे गए थे। नक्काशी काफी ज्वलंत थी, लोगों को महसूस होगा कि सूक्ष्म पालतू जानवर उनकी ओर देख रहे थे। लेकिन जिस चीज ने वरुण का ध्यान खींचा वह था गुस्से से तमतमा रहा एक पत्थर का बाघ। पत्थर का बाघ जो गेट के पास बैठा था उसके काले बाल थे जो जलती हुई लौ की तरह लग रहे थे। इसकी आंखें जोश से भरी हुई थीं। हालांकि यह महज एक पत्थर की मूर्ति थी, बाघ इतना स्वाभाविक था मानो वह जीवित हो। उस पत्थर के बाघ के बारे में एक अजीब सा एहसास था जिसने वरुण को अपनी भौहें चढ़ाने पर मजबूर कर दिया। वह बाघ एक जानवर राजा की तरह था। वरुण ने अपनी याददाश्त खंगाली, लेकिन उसे याद नहीं आया कि वह कौन सा जानवर राजा था। और फिर भी चूंकि उसने हजारों पशु राजाओं को देखा था, वह यह बता सकता था कि पत्थर की मूर्ति निश्चित रूप से एक पशु राजा की थी। इससे उत्पन्न होने वाले जबरदस्त भाव को देखते हुए वरुण ने जल्द ही दूसरी ओर देखा। इसके बारे में इतना बड़ा हंगामा करने की कोई जरूरत नहीं थी, भले ही यह एक वास्तविक जानवर राजा ही क्यों न हो। वरुण उस जगह के करीब गया जहां भीड़ थी और उसने अंदर जाने के लिए एक लाइन चुनी। वे जानवरों के स्तंभ होने चाहिए। कितना प्रभावशाली! देखो, वह सिल्वर मून हाउंड है। वह मेरे पालतू जानवर के रूप में है। यिंगइंग, आपका सिल्वर मून हाउंड एक दुर्लभ उन्नत पालतू जानवर है। निःसंदेह आपको इसकी छवि स्तंभों पर मिलेगी। वरुण की तरफ वाली लाइन में युवाओं का एक समूह था जिसमें तीन लड़के और दो लड़कियां थीं। वे एक ही मूल शहर के लग रहे थे। वे उस समय उत्साहपूर्वक बातें कर रहे थे। वे सूक्ष्म पालतू जानवर बहुत सजीव हैं। मैं लगभग महसूस कर सकता हूं कि वे सांस ले रहे हैं। कोई आश्चर्य नहीं कि यह ट्रेनर्स एसोसिएशन का मुख्यालय है।
यह इमारत हमारी सरकारी इमारत से भी अधिक भव्य है। हम सभी को इस बार परीक्षा उत्तीर्ण करनी होगी ताकि हम सभी जीत के साथ लौट सकें। युवा उत्साहित थे। उनमें से एक, जो लगभग 20 वर्ष का लग रहा था, ने मुस्कुराते हुए कहा, यिंगइंग, मैं तुम्हें शुभकामनाएं देता हूं। यदि आप छठी रैंक तक पहुंचने के लिए परीक्षा उत्तीर्ण कर लेते हैं तो आपके सामने काफी आशाजनक भविष्य होगा। हो सकता है कि ट्रेनर्स एसोसिएशन आपको पसंद करने लगे। आप यहाँ मुख्यालय में रहने के लिए आवेदन कर सकेंगे। आपकी प्रतिभा को देखते हुए आपके लिए मास्टर ट्रेनर बनना कोई समस्या नहीं होगी। सत्य। यिंगइंग, हम सब आपके कॉटेल्स की सवारी पर भरोसा कर रहे हैं। बाकी लोग खुशी से चिल्लाने लगे और वे सभी लड़की की ओर प्रशंसा की दृष्टि से देख रहे थे। लाइन में खड़े अन्य लोग लड़की को देखने के लिए पीछे मुड़ने से खुद को नहीं रोक सके। उन्हें यह जानकर बहुत आश्चर्य हुआ कि यिंगइंग नाम की लड़की मुश्किल से 20 साल की थी। क्या वह छठी रैंक तक पहुंच पाएंगी? यदि वह ऐसा करने में सफल रही तो उसे होली लाइट बेस सिटी में भी एक युवा प्रतिभा के रूप में माना जा सकता है। यिंगइंग नाम की लड़की की त्वचा चीनी मिट्टी के बर्तन जैसी थी। जब उसे लगा कि निगाहें उस पर टिकी हैं तो वह शर्मा गई। उसने अपना सिर नीचे किया और थोड़ा विरोध किया, भाई लिन, आप मेरी चापलूसी करते हैं। मुझे पूरा यकीन नहीं है कि मैं परीक्षा पास कर पाऊंगा। उस युवक ने शर्मीली लड़की को सांत्वना देते हुए कहा, तुम बहुत विनम्र हो। अगर मैं तुम होते तो सबको अपनी क्षमताओं के बारे में बताता। अपने आसपास देखो, वे लोग मेरी ही उम्र के हैं। आपकी उम्र के लोग ट्रेनर्स एसोसिएशन के मुख्यालय में आने की हिम्मत भी नहीं करते। मैंने सुना है कि सातवीं या आठवीं रैंक की परीक्षा के लिए दूसरी या तीसरी रैंक की तुलना में अधिक लोग होते हैं। यू यिंगइंग ने अपना सिर उठाया और चारों ओर देखा। वरुण ही वह एकमात्र व्यक्ति था जिसे उसने अपनी आयु सीमा में देखा था। उसने फिर शर्माते हुए दूसरी ओर देखा। युवक ने उसकी प्रतिक्रिया भी नोटिस की। उसे एहसास हुआ कि वह बस गलत बोल गया था। अरे यार, तुम यहाँ किस रैंकिंग टेस्ट के लिए आए हो? युवक ने वरुण से पूछा। वरुण ने बातचीत सुनी थी जो उसे उबाऊ और बचकानी लगी। उसने युवक को घूर कर देखा, लेकिन कुछ नहीं बोला। युवक अनदेखी से दुखी था। मैंने अभी आपसे एक प्रश्न पूछा था, क्या तुमने मेरी बात नहीं सुनी? युवक के दोस्तों ने जल्दबाजी कर उस युवक को रोका जो अपना आपा खोने ही वाला था। आखिरकार यह होली लाइट बेस सिटी था और वे ट्रेनर्स एसोसिएशन के मुख्यालय के बाहर थे। वह उनके लिए बड़ा हंगामा खड़ा करने की जगह नहीं थी। युवक क्रोधित था क्योंकि वरुण ने अभी तक उत्तर में कुछ भी नहीं कहा था। कुछ देर सोचने के बाद युवक ने अपना गुस्सा शांत कर लिया। क्या बकवास है, तुम यहां किस लिए आए हो? युवक ने खर्राटा लिया। लिन, इसे जाने दो। सुनो, हम गार्डों को सचेत नहीं कर सकते। हम केवल मुसीबत में पड़ेंगे। बाकी लोगों ने खुद को युवक और वरुण के बीच रखा, फिर युवक को शांत करने की कोशिश की, कहीं ऐसा न हो कि दोनों में बहस हो जाए। एक दर्जन मिनट बाद वरुण की बारी थी। क्या आप यहाँ प्रमाण पत्र के लिए हैं?
कौन सी रैंक? गार्ड ने रूटीन के तौर पर पूछा और वरुण का जवाब लिखने ही वाले थे। वरुण ने सिर हिलाया, मैं सम्मेलन के लिए यहाँ आया हूँ, लेकिन रास्ते में ही मेरा निमंत्रण खो गया। सम्मेलन? गार्ड अचंभित रह गया। भाई लिन और उनके दोस्त भी लाइन में आगे बढ़ रहे थे। वे सभी एकटक वरुण को देख रहे थे। वह सम्मेलन के लिए यहाँ थे। गार्ड ने सिर उठाया। वह सम्मान की दृष्टि डालने ही वाला था कि उसने देखा कि वरुण कितना छोटा है। उसके उभरे हुए होंठ फिर से नीचे की ओर मुड़ गए। गार्ड ने क्रोधित होकर कहा, हमारे यहाँ एक सम्मेलन चल रहा है, लेकिन वह मास्टर प्रशिक्षकों के लिए है। उपस्थित सभी लोग आठवीं रैंक के मास्टर ट्रेनर हैं। बच्चे, तुम्हारा मतलब यह सम्मेलन नहीं था, ठीक है। वही तो है, वरुण ने सिर हिलाया। खैर, ट्रेनर्स एसोसिएशन ने निश्चित रूप से उसे महत्व दिया। उन्होंने उन्हें सीधे मास्टर ट्रेनर्स कॉन्फ्रेंस में आमंत्रित किया। गार्ड को समझ नहीं आ रहा था कि क्या कहे। भाई लिन और उनके दोस्तों ने राहत की सांस ली और वे सभी वरुण को ऐसे देख रहे थे जैसे वह कोई पागल हो। क्या आप अकेले सम्मेलन के लिए यहाँ हैं या आप अपने परिवार के वरिष्ठजनों के साथ यहाँ हैं? गार्ड ने भौहें चढ़ाकर पूछा। खुद अपने आप को? गार्ड ने अपना धैर्य खो दिया था। उन्होंने लंबा चेहरा खींचकर वरुण को डांटा, तुम्हें पता भी है कि तुम क्या बात कर रहे हो? हम लोगों को इस तरह मजाक करने की इजाजत नहीं देते। बेहतर होगा कि आप तुरंत चले जाएं। हम भाई लिन व्यंग्य किए बिना नहीं रह सके। दिखावे के लिए वहां जाना आत्मघाती मिशन था। वरुण ने भौहें सिकोड़ लीं, लेकिन वह केवल स्वयं को दोषी ठहरा सकता था क्योंकि उसने ही निमंत्रण को जला दिया था। यदि उसे पता होता तो वह ऐसा आवेग में आकर ऐसा न करता। उसने एक उपाय सोचा। मैंने अपना निमंत्रण खो दिया है, लेकिन आपको रिकॉर्ड पर मेरा नाम अवश्य होना चाहिए। आप जा सकते हैं और इसे सत्यापित कर सकते हैं। गार्ड को यह अनुमान नहीं था कि वरुण उसे जाने नहीं देगा। गार्ड ने गुस्से में कहा, आपने बताया था कि आप यहाँ मास्टर ट्रेनर्स कॉन्फ्रेंस के लिए आए हैं। क्या आपके पास मास्टर ट्रेनर आईडी है? वरुण ने तुरंत उत्तर दिया, नहीं, क्योंकि मैंने कभी परीक्षा उत्तीर्ण नहीं की। लेकिन अगर आप जाकर नाम सूची की जांच करेंगे तो आपको नाम मिल जाएगा। यदि आपने परीक्षा उत्तीर्ण नहीं की है तो आपको आने का अधिकार किसने दिया? गार्ड ने जवाब दिया। वरुण समझ गए कि उन्होंने अपना जवाब खराब ढंग से लिखा है। उन्होंने जल्दी से समझाया, मेरा मतलब था कि मैंने परीक्षा नहीं दी, इसका मतलब यह नहीं कि मैं परीक्षा में फेल हो गया। गार्ड ने असमंजस में अपनी आंखें झपकाईं। उनका चेहरा उदास हो गया और उन्होंने कहा, मैं आपके साथ शब्दों के इस खेल में पड़ने के मूड में नहीं हूं। मैं आपके उच्चारण से सुन सकता हूं कि आप होली लाइट बेस सिटी से नहीं हैं, ठीक है। क्या? वरुण ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। इसका इस बात से क्या लेना देना है कि मैं किस आधार शहर से हूं? सब कुछ। गार्ड ने गुर्राया। हमारे पास होली लाइट बेस सिटी में आपकी उम्र के मास्टर ट्रेनर थे, लेकिन अन्य बेस शहरों में कभी नहीं। आपके पास न तो आईडी है, न ही निमंत्रण। आप यहाँ एक दृश्य बना रहे हैं।
मैं तुम्हें सीधे कैद कर दूंगा, लेकिन चूंकि तुम अभी जवान हो, इसलिए मैं तुम्हारा जीवन बर्बाद नहीं करना चाहूंगा। यदि आप इस गड़बड़ी को जारी रखते हैं तो आपको हमारे ट्रेनर्स एसोसिएशन की काली सूची में डाल दिया जाएगा। तुम अपना भविष्य खो दोगे। वरुण अवाक रह गया। जाओ और सत्यापित करो। आप मेरा नाम देखेंगे। आप छोड़ नहीं रहे हैं। वो गार्ड के मुंह से झाग निकल रहा था। क्या बात है आ? तभी पास से आवाज आई। तीन लोग आगे बढ़े, दो पुरुष और एक महिला। आवाज एक अधेड़ उम्र के आदमी की थी। उसके पास बीस साल का एक युवक और एक युवती खड़े थे। जाओ और तैयार हो जाओ। आपको इस सम्मेलन के बारे में और अधिक जानना होगा, मध्यम आयु वर्ग के व्यक्ति ने युवक और युवती से कहा। जी श्रीमान। उन्होंने सम्मान से सिर हिलाया। वे मास्टर प्रशिक्षकों के सम्मेलन में भाग लेने में सक्षम होने से खुश थे, जो उनके लिए बेहद फायदेमंद होगा। चले जाओ तुम। अधेड़ उम्र का आदमी गेट की ओर चला गया। युवक और युवती ने भी ऐसा ही किया। दोनों ने एक नजर लाइन में लगे लोगों पर डाली। शोर किस बारे में है? अधेड़ उम्र का आदमी भौचक्का रह गया। अधेड़ उम्र के आदमी को देखकर गार्ड चौंक गया। उसने अन्य रक्षकों के साथ मिलकर प्रणाम किया। मास्टर ट्रेनर शी, मुख्य प्रशिक्षक। लाइन में इंतजार कर रहे दर्शक यह देखकर आश्चर्यचकित रह गए कि अधेड़ उम्र का व्यक्ति एक मास्टर ट्रेनर था। भाई लिन और अन्य लोग तुरंत सीधे खड़े हो गए। अधेड़ उम्र के आदमी ने अपना हाथ लहराया। लाइन में बहुत सारे लोग हैं, जल्दी करो, उनका समय बर्बाद मत करो। जो गार्ड वरुण से बात कर रहा था उसे लगा कि उसका दिल धड़क गया है। उसने अंदर ही अंदर वरुण को कोसा, जबकि बाहर से मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। मास्टर शी, ऐसा नहीं है कि मैं अपना काम नहीं कर रहा हूं। यह युवक यहां उत्पात मचा रहा है। उन्होंने कहा कि वह यहां मास्टर ट्रेनर्स कॉन्फ्रेंस के लिए आए हैं और उन्हें निमंत्रण मिला है। मैंने पूछा, लेकिन उसने कहा कि वह परीक्षा में उत्तीर्ण नहीं हुआ है। मैं गार्ड शिकायत करना चाहता था। अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने आश्चर्य से वरुण की ओर देखा। उसने देखा कि वरुण कितना छोटा था। बच्चे, यह मूर्ख बनाने की जगह नहीं है। इस कारण अपना जीवन नष्ट मत करो। अधेड़ उम्र का आदमी भौचक्का रह गया। मैं यहां परेशानी पैदा करने के लिए नहीं हूं। मेरे पास निमंत्रण था। आप जाकर इसकी जांच कर सकते हैं। मेरा नाम वरुण है। वरुण को अपनी सफाई दोहरानी पड़ी। अधेड़ उम्र का आदमी भौचक्का रह गया। वह वरुण को मनाने ही वाला था कि तभी उसे नाम जाना पहचाना लगा। पिछले कुछ दिनों में वाइस चेयरमैन किसी आधार शहर में इस अनोखे प्रशिक्षक के बारे में बात कर रहे थे और वह व्यक्ति वरुण के नाम से भी जाना जाता था। अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने वरुण का आकार ऊपर नीचे किया। क्या प्रशिक्षक यही लड़का था? इतना छोटा? या क्या इस युवक का भी यही नाम था? क्या आपको यकीन है? शी हाउची ने फिर पूछा। वरुण ने जोर से सिर हिलाया। ठीक है, आप मेरे साथ आ सकते हैं, शी हाउची ने गंभीरता से कहा, लेकिन अगर हम पाते हैं कि आप झूठ बोल रहे हैं तो बेहतर होगा कि आप परिणामों के बारे में सोचें।